Today we are going to start refraction of light. सबसे पहले हम जानने की कोशिश करूंगा what is refraction of light. चलो हम क्या लिखा, change in direction of light, मतलब डायरेक्शन की और डायरेक्शन ऑफ लाइट जो है वो चेंज हो जाता है कब, when it passes from one medium to another obliquely. जब वो तिरछा डायरेक्शन में एक मीडियम से दूसरी मीडियम में जाते हैं तो इसका डायरेक्शन जो है, डायरेक्शन ऑफ लाइट जो है वो थोड़ा सा चेंज हो जाता है। ये one medium to another medium मतलब क्या है, मान लो एयर है, सॉरी एयर है, ये है रेयर मीडियम, सपोज ग्लास है, ये डेंसर मीडियम। कोई भी रे ऑफ लाइट जब एयर से डेंसर मीडियम से ग्लास में जाते हैं या वाटर में जाते हैं तो इसका डायरेक्शन ऑफ लाइट जो है वो थोड़ा सा चेंज हो जाता है, इसको बोलते हैं Refraction of Light। लेकिन हमें टोटल कंसेप्ट क्लियर नहीं हुआ इससे। चलो हम एक डायग्राम के सहारा लेता हूं इसको समझने के लिए। ये है आपका ग्लास, क्या है, डेंसर मीडियम। ये है आपका air, it is a rare medium, rare medium. आप एक रे ऑफ लाइट लो ऑब्लिकली, that is तिरछा, ठीक है, ये तिरछा पीओए कहाँ पे इंसिडेंट हुआ, ग्लास के ऊपर, that is denser medium. ये है आपका point of incidence and PO is a ray incident on the glass medium. तो हम क्या करेंगे सबसे पहले कि अगर कोई रिफ्रैक्शन ना होता तो ग्लास के रे किस तरह से पास हो जाता, इस तरह से पास हो जाता। आप एक काम करेंगे, हम ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंस जो है वो इससे एक नॉर्मल ड्रॉ करेंगे। कौन सी नॉर्मल, एन एन डैश। तो ये है आपका 90 डिग्री जो ग्लास स्लैब के ऊपर 90 डिग्री हो रहा है। तो आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस कौन सी है, पी ओ एन। हम इसको डिनोट करते हैं I one से, ठीक है। आप देखो माइन्यूटली देखो, रिफ्लेक्टेड रे जो है क्या होगा, ये slightly bends towards the normal. Normal कौन सी है आपका, ये है आपका नॉर्मल। ये जो रिफ्लेक्टेड रे है वो slightly bends towards the normal, that is I one is equal to R one नहीं होंगे इस बार रिफ्रैक्शन के केस में। ये है लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन था, इस बार ये है लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन। तो क्या होगा देखो, ये थोड़ा सा इधर आ गया, वो O dash is your refracted ray. तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन देखो क्या हो रहा है, ये है हमने डिनोट करेंगे आर वन से। क्लियर। अब देखो क्या होगा, आप सारे भूल जाओ, ये सब भूल जाओ। आपका इस बार ये है आपका इंसिडेंट रे है, ये है पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। यहां से एक नॉर्मल खींचो, नॉर्मल हमने क्या खींचा, एम एम डैश। आप देखो यहां से जो रिफ्रैक्शन होने के बाद जो निकलेंगे इमर्जेंट रे, इसको इमर्जेंट रे बोलेंगे, वो क्या होगा, थोड़ा सा डेविएट कर जाएंगे, bend away from the normal. आपका नॉर्मल कौन सी है, ये वाला नॉर्मल है, इससे थोड़ा सा डेविएट हो जाएंगे, that is ये आई टू है, मैंने पहले बताया था angle of incidence in this case. Second case में देखो रिफ्लेक्टेड रे कौन सी है, इसको रिफ्लेक्टेड रे ना बोल के हम बोलेंगे क्या है, ये है आपका इमर्जेंट रे। तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कौन सी मानेंगे हम, ये है आपका angle of refraction. In this case हम इसको are to से डिनोट करेंगे, पहले आर वन से डिनोट किया था, अब इसको are to से डिनोट कर रहा हूं। तो आप देखोगे क्या देख रहे हो आप, are to का जो वैल्यू है, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन जो are to है, it is greater than I two. ठीक है, तो हम इसको किस तरह से लिख पाएंगे, देखो आप इसमें हम डिटेल्स में नेक्स्ट स्लाइड में जाएंगे, पहले यहां तक सुन लो कि रिफ्लेक्शन जो है वो किस लिए हो रहा है, due to the change in speed of light as it enters from one transparent medium to another. जो रिफ्लेक्शन इसीलिए हो रहा है, जो रे ऑफ लाइट की, सॉरी स्पीड ऑफ लाइट की जो है वो greater in air and vacuum, air और वैक्यूम में मोटा मोटी एक ही है, लेकिन ये चेंज हो जाता है जब हम रेयरर मीडियम में जाते हैं और रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में जाते हैं तो ये इसका स्पीड ऑफ लाइट चेंज हो जाते हैं। आ, तो इसलिए मैंने क्या लिखा, refraction takes place due to the change in speed of light as it enters from one transparent medium to another. Air and vacuum में ज्यादा है, जब वो डेंसर मीडियम में आएंगे लाइट तो उसका स्पीड कम हो जाएंगे। ठीक है, चलो मैं इसको इरेज करता हूं। चलो मैंने इरेज कर दिया। आप थोड़ा सा पॉइंट आपको दे रहा हूं। पीओ क्या है, पीओ है incident ray. O O dash, that is O O dash क्या है, ये है आपका refracted ray. And O dash S, that is आपका ये जो ओ डैश है और ये एस है, इसको हम रिफ्लेक्टेड रे बोलता नहीं हूं, हम बोलेंगे इसको इमर्जेंट रे। क्लियर? अब हम डिटेल्स में जा रहा हूं, डरा मत, हम इसको और भी समझाएंगे। एंगल ऑफ इंसिडेंस उसका क्या है, कंक्लूजन क्या ले सकता हूं, what is angle of refraction, इससे हम क्या कंक्लूजन लेंगे। इसके बाद हम जाएंगे लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन में। अब हम क्या करेंगे, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन के ऊपर और थोड़ा सा जानकारी लेते हैं। ये आपका ग्लास मीडियम है, पहले बताया था, इज ए डेंसर मीडियम। ये है आपका air, that is a rarer medium. ये है PO, that is incident ray inclined obliquely, और ये है आपका पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, ये पहले बता चुका हूं। ये है आपका normal, the angle of incidence is I one and angle of, sorry, reflected ray is O O dash, this is the angle of refraction. और ये भी बताया था कि आर वन का वैल्यू I one से कम हो गए क्योंकि reflected ray bends towards the normal. ठीक है, अगर बेंड्स टुवर्ड्स द नॉर्मल तो हमने क्या लिख सकता हूं, angle of refraction. What is your angle of refraction, N dash, ये है आपका N dash O O dash is your angle of refraction, that is R1, that is R1. Is देखो इसमें ये स्मॉलर है, is smaller than the angle of incidence I1. And I1 कौन सी है angle? P, O and N. इस पे कोई आपका समझ गया इसमें? तो इससे हम क्या कंक्लूजन ले सकते हैं? From the above observation we conclude that क्या है, कोई भी रे जब रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में आएँगे तो क्या होगा, refracted ray will be bend towards the normal. हमने यही लिखा, when a ray of light travels from a rarer medium to a denser medium obliquely, तो क्या होगा, ये जो रिफ्लेक्टेड रे है it bends towards the normal, मतलब नॉर्मल के नजदीक आ जाएँगे, drawn at the point of incidence, drawn at the point of incidence. ये है आपका नॉर्मल खींचा, तो ये जो रिफ्लेक्टेड रे है वो किस तरह से जा रहा है, टुवर्ड्स द नॉर्मल। ठीक है, हम इसको इरेज करते हैं। चलो स्टूडेंट, अब हम क्या करेंगे, एक सेकेंड एंगल ऑफ Refraction के ऊपर और थोड़ा सा जानकारी लेते हैं। पहले की तरह ये क्या है, ये ग्लास मीडियम है, that is denser medium, ये है आपका एयर रेयरर मीडियम, ये ray inclined incidentally on the glass medium. तो क्या होगा, आ, ये देखो यहाँ पे अगर मैं एक, आ, नॉर्मल खींचता हूँ तो एंगल ऑफ इंसिडेंस है आई, आई वन और एंगल ऑफ Refraction है आर वन। ठीक है, यहाँ तक आपने समझ, समझ चुके होंगे। तो आप देखो यहाँ से एक ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, ये सब भूल जाओ, ये है आपका पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। यहाँ से एक नॉर्मल लो, जिस नॉर्मल। आप देखो जब यहाँ से आने के बाद जब कोई भी रे ऑफ लाइट जब डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम, ये क्या है, एयर है, तो ये है आपका रेयरर मीडियम। जब जाते हैं तो क्या होगा, रिफ्लेक्टेड रे क्या होगा, bends away from the normal. ठीक है, bends away from the normal. ये आपका क्या है, angle of incidence, in this case second angle of incidence. तो क्या होगा, रिफ्लेक्टेड रे जो होगा, होगा ये bends away from the normal. Normal कौन सी है आपका, ये है नॉर्मल, ये देखो थोड़ा सा उधर चला गया, that is ये है आपका angle of Refraction, second angle of Refraction, that is R two. हम इसको आर टू में डिनोट करेंगे, ये आर टू। आप देखो अगर bend away from the normal means क्या होगा, ये जो आपका आर टू है, value of angle R two is greater than the value of angle of incidence, that is I two. R two is greater than I two. तो हम क्या लिख सकता हूं इसमें, ये एंगल ऑफ Refraction पर पहले लिख रहा हूं, एंगल ऑफ Refraction कौन सी है, एम डैश, ओ डैश और S is the angle of refraction, that is R2 is greater than the angle of incidence I2. I2 कौन सी है आपका, O, O dash and M। ठीक, तो हम पहले क्या लिखेंगे, जो हम बताए थे, क्या कंक्लूजन ले सकता हूं कि कोई भी रे जब ट्रेवल करेंगे from a denser medium to a rarer medium obliquely, क्या मैंने बताया था, it bends away from the normal, ये नॉर्मल से, ये नॉर्मल से हट जाएंगे थोड़ा सा, तो और भी एंगल बड़ा हो जाएंगे, एंगल ऑफ Refraction बड़ा हो जाएंगे, drawn at the point of incidence. ये आपका नॉर्मल जो ड्रॉ किया at the point of incidence. तो इसमें से और भी क्या लिख सकता हूं कि एंगल ऑफ Refraction जो है वो ग्रेटर, तो हम यही लिखा angle of incidence on an optically denser medium is always smaller. उल्टा करके भी लिख सकते हो कि angle of Refraction is always greater than the angle of incidence. Clear? अब मैं इसको इरेज करता हूं, इरेज कर लिया। एक पॉइंट वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं अभी लिखने बताने जा रहा हूं कि इट इज, ये जो इमर्जेंट रे है, इमर्जेंट रे कौन सी है, ये है, सॉरी, इमर्जेंट रे है आपका ओ डैश एस। ये जो इमर्जेंट रे है वो देखोगे आपका इस लाइन से ये पैरेलल है, ये दोनों पैरेलल है। इसका मतलब है कि emergent ray is parallel to the direction of the incident ray. ये तो इंसिडेंट रे ही है आपका, मान लो ये और this, uh, emergent ray are parallel. Very important line मैं इसमें लिख में देता हूं। It is observed that emergent ray, emergent ray कौन सी है, O dash, O dash S is parallel to the direction of the incident ray. Incident ray कौन सी है, PO। ये देखो दोनों रे पैरेलल है, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट, uh, लाइन, ये क्वेश्चन आ सकता है आपका एमसीक्यू में। मैं इसको इरेज करता हूं, ठीक। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। एमसीक्यू के लिए और दो पॉइंट आपको देता हूं मैं। देखो लाइन पढ़ो ठीक तरह से। When a ray of light strikes the surface of separation of two optically different medium normally, अगर मान लो ये है आपका ग्लास स्लैब और ये है आपका एयर, अगर कोई रे नॉर्मली हो, ये सपोज ये नॉर्मल है, that means it is a 90 degree, ठीक इसी तरह इसी का ऊपर से कोई रे ऑफ लाइट इंसिडेंट हुआ on the surface of the glass slab, तो क्या होगा, it does not suffer any reflection, any refraction. हमने क्या पहले क्या बताया था, अगर if it comes obliquely तो क्या होता है, इस तरह से ना जाके वो क्या होता है, it will, uh, it will come nearer to the normal, that is it bends towards the normal. तो एक्चुअली जाएंगे इस तरह से, है ना। तो ये जो है angle of Refraction is, is smaller than the angle of incidence. तो अगर कोई रे नॉर्मली आते हैं तो इसको डेविएट करने की जगह ही नहीं है, ये सीधा नॉर्मल की तरह आ रहा है, तो क्या होगा इसका, it does not suffer any refraction. Very important line है, that is ray continues in a straight line path. अगर स्ट्रेट लाइन पाथ में जाता है तो एंगल ऑफ इंसिडेंस कितनी होंगे, एंगल ऑफ इंसिडेंस है क्या, एंगल ऑफ इंसिडेंस किसके साथ नापा जाता है, नॉर्मल के साथ। तो क्या है, ये जीरो डिग्री हो गया एंगल ऑफ इंसिडेंस, और angle of incidence zero degree होता है तो angle of Refraction is also zero. Very important line भैया, ये सब अच्छी तरह से देख लो, याद कर लो और लॉजिक भी समझ लो। मैं इसको इरेज करता हूं। Furthermore, angle of incidence as well as the angle of refraction is कितनी? Zero. Very important line. Now we shall study laws of refraction. चलो क्या लिखा first law, incident ray, reflected ray and the normal to the interface of two transparent media at the point of incidence all lie in the same plane. मतलब है मान लो टू ट्रांसपेरेंट मीडिया का मतलब है कि क्या है, एक है एयर, दूसरी है ग्लास स्लैब। ये जो इंटरफेस है उसमें क्या होगा, इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और क्या है नॉर्मल जो है all lie in the same plane. ये इसका बारे में हमने थ्री डी दिखा दिया था एक पिक्चर भी आपको डायग्राम कहाँ पे लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन के टाइम में, आ, तो एक ही बात है, वो सेम तरह से होंगे। मेन जो पॉइंट में मैं दोबारा आ रहा हूँ। सेकेंड लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन क्या बोल रहा है, if I be the I is the angle of incidence and R is the angle of refraction, तो क्या होगा, ratio of the sine of angle I divided by, that is sine of angle I divided by sine of angle R is equal to a constant. That is हम लैंग्वेज में क्या लिखेंगे, ratio of the sine of the angle of incidence. आपने ट्रिग्नोमेट्री पढ़ चुके होंगे तो इसे समझ में आएंगे। Sine of angle I, ratio of sine of angle I and sine of angle R is a constant. लेकिन कंडीशन क्या है, for the light of a given colour and for the given pair of media, तब जाके ये होगा। ठीक है, आप देखो ये आई का जो वैल्यू है इसमें एक कंडीशन है। क्या कंडीशन है, this law is known as Snell's law of refraction. This is true for the angle, कौन सी angle, I should be greater than zero but less than 90 degree. लेकिन इसको समझ में आया क्या है, किस तरह से है, मैं इसको आपको समझा रहा हूं। चलो सपोज ये है आपका ग्लास स्लैब, ठीक है, ये है, अगर I that is angle of incidence zero हो, जीरो डिग्री होगा तो इसका ऊपर आएंगे नहीं। इसका सपोज ये है आपका पॉइंट एक है, अगर जीरो डिग्री होगा I that is angle of incidence, incidence is zero, that means ये इस तरह से निकल जाएंगे, इंक्लाइंड ऑब्लिकली नहीं हो रहा है। अगर इंक्लाइंड ऑब्लिकली होंगे तो भी तो कोई एंगल फॉर्म करेंगे। अगर मान लो ये है आपका नॉर्मल, अगर कोई भी इंसिडेंट रे 90 डिग्री हो गया that means ये है 90 डिग्री, तो क्या होगा, मैंने पहले क्या बताया था, एंगल ऑफ इंसिडेंस अगर नॉर्मल के ऊपर आता है that is 90 degree form होता है कोई ट्रांसपेरेंट मीडियम के ऊपर, तो क्या होगा, it will not suffer any, any refraction. तो क्या होगा, ये स्ट्रेट लाइन से पास हो जाएंगे। इसीलिए मैं क्या लिख रहा हूं, आई का वैल्यू जो है वो जीरो डिग्री से बड़ा होंगे और less than 90 degree, very important, आप थोड़ा सा याद कर लो, समझ भी लो, ठीक है। और एक पॉइंट क्या है, this constant is called refractive index.
ये जो कांस्टेंट है इसको बोलते हैं refractive index of the second medium with respect to the first medium. इसका मतलब है कि सेकंड मीडियम कौन सा है, हमने इसमें जो है ये है आपका ग्लास, ये है आपका सेकंड मीडियम, ये है आपका सेकंड मीडियम, और एयर जो है उसको बोलोगे आप फर्स्ट मीडियम। तो हमने यहाँ पे क्या लिखा, refractive index of second medium with respect to the first. आप चिंता मत करो, ये समझ में नहीं आ रहा, ये जग, ये, ये जो लाइन मैंने लिखा, आप जो बाद में हम Refractive Index के ऊपर और थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे तो ये आपका पूरा क्लियर हो जाएंगे। तो लेट मी इरेज इट। चलो स्टूडेंट, अब हम Refractive Index के बारे में जानेंगे, लेकिन इसका पहले हम दो तीन लाइन आपको देना चाहता हूँ नोट की तरह MCQ के लिए। ये इंपॉर्टेंट लाइन से क्या है देखो, notes, light propagates with different speeds in different media, क्योंकि स्पीड ऑफ लाइट है डिफरेंट मीडिया में डिफरेंट हो स-, होगा। वैक्यूम में सबसे ज़्यादा होंगे और एयर में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है, marginally less, very less, marginally less in air, लेकिन आपका वाटर और ग्लास में काफ़ी स्पीड कम हो जाता है। इसका पहले देखो, light travels fastest in vacuum with speed 3 into ten to the power eight meter per second, meter per second. तो ये जो है आपको थोड़ा सा याद रखने की कोशिश करो। और मैं क्या बोल रहा था, एयर में ज़्यादा कुछ फर्क नहीं है, in air the speed of light is only marginally less, marginally less compare to that in vacuum. लेकिन ग्लास और वाटर में काफ़ी फर्क है, it reduces considerably in glass और वाटर। अब हम क्या करेंगे, Refractive Index के ऊपर लिखता, लिख रहा हूं, बता रहा हूं, वो वेरी इंपॉर्टेंट है। सपोज वी वन जो है, let V one is equal to speed of light in medium 1, ठीक है, और V two is equal to speed of light in medium 2। सबसे पहले हम इसको Refractive Index को एन से हम सिग्निफाई करते हैं, तो हम पहले क्या करेंगे, हम Refractive Index of medium 2 निकाल लेंगे, that is refractive index of medium 2 with respect to किसका, मीडियम 1, ठीक है। तो हम लिखेंगे मीडियम 1, इसको किस तरह से लिखेंगे देखो, स्पीड ऑफ हमें निकालना क्या है, Refractive Index of medium 2, that is हमें डिवाइड करेंगे speed of light in medium 2, और ऊपर क्या रहेगा, speed of light in medium 1, that is V one by V two. देखो क्लियर है कि नहीं। हम अभी उल्टा भी निकालेंगे, Refractive Index of medium 1 with respect to medium 2, वो भी हम निकाल के आपको दे रहा हूं। तो इसका पहले मैं इरेज कर लेता हूं, तब तक आप इसको देखते रहो। अब स्टूडेंट हम क्या निकालेंगे, Refractive Index of medium 1 with respect to medium 2, तो एन वन टू, तो एन वन टू क्या है, मैंने पहले बताया था, ये 1 है, Refractive Index 1 निकाल, मीडियम 1 निकालना है तो डिवाइड करो स्पीड ऑफ लाइट और मीडियम 1, ऊपर क्या रहेगा, speed of light in medium 2।
तो इसका speed of light in medium two is equal V two, V, V two and speed of light in medium one is equal to V one. ठीक है, अब एक इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप में आ रहा हूँ। एन वन टू को हम क्या लिख सकते हैं, देखो N sorry N two one को हम लिख सकते हैं N one by N one two. Conversely हम ये भी लिख सकते हैं N one two is equal to one divided by N two one. ये रिलेशनशिप कैसे आया हम दिखाते हैं। सबसे पहले हम लिखा एन वन टू, तो एन वन टू लिखा मतलब refractive index of medium one. तो हम क्या करेंगे, speed of light V one से मीडियम वन से डिवाइड करेंगे, speed of light in medium one, ऊपर रहेगा we to. आप इसको, इसका हम लेंगे रेसिप्रोकल, तो one divide by N one two is equal to, इसका भी reciprocal low because this is equal to this, इसका भी रेसिप्रोकल लेना पड़ेगा। तो क्या करेंगे, रेसिप्रोकल जब लेंगे तो हो जाएँगे V one by V two. V one by V two क्या है, N two one, that is refractive index of V two से डिवाइड किया, तो refractive index of two with respect to one. Converse भी ट्रू है, जैसे मैं बता रहा था, ये one by sorry N one two is equal to one divide by N two one, ये भी आ, आपका कन्वर्सली इट इज ट्रू। तो ये जो रिलेशनशिप है वेरी इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप है, मैं इसको इरेज करता हूँ। आ, इसका ऊपर आपका न्यूमेरिकल प्रॉब्लम आ सकता है। और एक चीज़ हम बता रहे हैं क्या है, अगर मीडियम वन जो है वो अगर वैक्यूम होगा और एयर होंगे तो refractive index of medium two से ग्लास वाटर, इसको हम खाली एन टू से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अगर एन टू दे के रखा तो आप ये समझ लो कि आपका निकाल क्या दे के रखा, refractive index of medium two with respect to vacuum और एयर। इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं एब्सोल्यूट Refractive Index. क्लियर, मैं इसको इरेज कर रहा हूं नेक्स्ट स्लाइड के जाने का पहले। आप स्टूडेंट एक छोटी सी एग्जांपल ले लो। क्या है, मैंने लिखा refractive index of water that is NW is equal to 1.33, what does it mean? ये जो refractive index of water लिखा with respect to what मैंने नहीं लिखा, तो ये है absolute refractive index, that is refractive index of water with respect to air और vacuum. ठीक है, तो क्या लिखा, तो इसका मतलब क्या है, ratio of the speed of light in air और vacuum and the speed of light in water is equal to 1.33। That is मैंने क्या फॉर्मूला है, velocity of light in air divide by velocity of light in water. तो इन वाटर इसका मतलब है कि 1.33 निकला, that is greater than, it is greater than 1। इसका मतलब है कि जब लाइट जो है वाटर में आएँगे तो इसका स्पीड कम हो जाएँगे, तभी तो 1.33 ग्रेटर देन 1 हुआ है। ठीक है, चलो आप हम क्या करेंगे, एक टेबल ले लेता हूँ absolute refractive index of some material. देखो इसको याद करने की जरूरत नहीं है, लेकिन थोड़ी सी दिमाग में डाल के रखो क्या है। सबसे देखो एक दो एग्जाम्पल मैं डिस्कस कर देता हूँ। ये है air, that is refractive index of air is one point zero zero one point triple zero three, that is speed of light in vacuum और स्पीड ऑफ लाइट इन एयर मोटा मोटी सेम है, क्योंकि it is very nearly One. That is अगर डिवाइड करेंगे तो किस तरह से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की मैंने डेफिनेशन डिवाइड करो, speed of light in vacuum divide by speed of light in air, तो क्या निकला one point triple zero three, that is it is almost same. आप एग्जांपल लो, ये है refractive index of water with respect to vacuum और एयर इज 1.33। और क्या है, इसके साथ कंपेयर करो टर्पेंटाइन ऑयल की और केरोसिन ऑयल की, ठीक है। ये कितनी है 1.47 और केरोसिन की कितनी है 1.44। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो किसका ज़्यादा है, टर्पेंटाइन के ज़्यादा है, इससे थोड़ी सी कम है केरोसिन। दैट इज अगर स्पीड ऑफ लाइट एयर से और वैक्यूम से आता है और वाटर में जाते हैं तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितनी है इसका 1.33, लेकिन केरोसिन की कितनी है 1.44, टर्पेंटाइन की कितनी है 1.47। लेकिन एक चीज़ मैं ये सब क्यों बोल रहा हूँ, आपका दिमाग में ये डालने के लिए कि optical density and mass density same नहीं है, क्योंकि वाटर का जो मास डेंसिटी है वो ज़्यादा है केरोसिन से या टर्पेंटाइन ऑयल से, लेकिन, लेकिन Optical Density किसका ज़्यादा है, टर्पेंटाइन ऑयल के ज़्यादा है, केरोसिन ऑयल के ज़्यादा है। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, optical, optical density should not be confused with mass density. Mass density क्या है, मास पर यूनिट वॉल्यूम, ठीक है। ये पॉसिबल है कि mass density of an optical denser medium, mass density of an optically denser medium, mass density of an optically denser medium may be less that of an optically rarer medium, ठीक है। आप पूरा क्लियर नहीं होंगे, हम Optical Density और Mass Density के ऊपर नेक्स्ट स्लाइड में और भी डिस्कस करेंगे। ये थोड़ा सा आपको एक रफ आइडिया मैंने दे दिया, हम इसको ठीक तरह से फिर से हम इसको डिस्कस करेंगे नेक्स्ट स्लाइड में। स्टूडेंट, अब हम कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स डिस्कस करने जा रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनो। वो है Optical Density के ऊपर, ठीक है। सबसे पहले लाइन पढ़ो, क्या लिखा, ability of a medium to refract light is expressed in terms of its optical density. इसका मीनिंग क्या है, अगर Optical Density का ऊपर क्या निर्भर करेंगे, वो मीडियम लाइट को कितनी रिफ्रैक्ट कर सकते हैं। क्लियर नहीं क्लियर हुआ? चलो मैं एक एग्जांपल देता हूं। देखो, N two that is refractive index of medium 2 with respect to air और वैक्यूम। फॉर्मूला क्या है, speed of light in air और vacuum divided by speed of light in medium 2। अब देखो Optical Density अगर ज्यादा होता है तो लाइट क्या होता है, वो इसमें धीरे से पास होता है, मतलब speed of light will be reduced. Optical Density ज्यादा, स्पीड ऑफ लाइट कम। अगर ये कम से डिवाइड करेंगे speed of light in air को तो क्या होगा, इसका वैल्यू ज्यादा हो जाएँगे।
ठीक है, it will be greater than 1। Clear? इसका मतलब क्या है, अगर Optical Density ज़्यादा होता है तो आपका Refractive Index ज़्यादा हो जाएँगे। क्लियर नहीं है? फिर से तो मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, Optical Density अगर ज़्यादा होता है किसी मीडियम की तो इसका speed of light in that medium will be will be reduced. Speed जो है उसी मीडियम में, स्पीड ऑफ लाइट जो है वो मीडियम में कम हो जाएँगे, और ये वैल्यू अगर कम हो जाता है तो ये वैल्यू ज़्यादा हो जाएँगे। तो इसका मतलब है कि Optical Density अगर ज़्यादा होता है तो Refractive Index का वैल्यू ज़्यादा होंगे, it will be greater than 1। Clear? इसका ऊपर मैं नेक्स्ट में, नेक्स्ट स्लाइड में और भी थोड़ा सा डिस्कस करूँगा कि Optical Density जो है वो directly proportional to the Refractive Index. Clear? मैं इसको इरेज करता हूं नेक्स्ट टॉपिक्स में जाने के लिए। अब देखो क्या है, मैं क्या बोल रहा हूं, इसका मैं हटा दिया, ठीक है। अब देखो क्या लिखा, Optical Density and Mass Density are not same. इसका पहले भी हमने बताया था कि Optical Density और Mass Density डिफरेंट किस तरह से है। हमने एग्जांपल फिर से लिख रहा हूं, Water has a refractive index of 1.33, कम है, whereas refractive index of turpentine is 1.47 and kerosene oil is 1.44. लेकिन टर्पेंटाइन ऑयल का और केरोसिन का क्या है, है इसका मीनिंग है कि टर्पेंटाइन ऑयल, ऑयल और केरोसिन ऑयल की has more ability to refract, मतलब it has more optical density. लेकिन वाटर का क्या है, Mass Density is more than turpentine and kerosene. Mass Density क्या है, Mass Density quantity of mass per unit of volume. Water की Mass Density ज्यादा है लेकिन वाटर की ऑप्टिकल जो डेंसिटी है वो कम है, कितनी है, 1.33। I think it is clear. Now let me erase it. अब हम जा रहे हैं नेक्स्ट टॉपिक्स में, क्या है, thus an optically denser medium, optically जो डेंसर है वो need not have greater Mass Density. मैंने यहाँ पे बताया था कि इस तरह से है, for example kerosene oil and turpentine oil are optically denser, लेकिन इसका Mass Density जो है वाटर से कम है, but water has mass but then water but Mass Density are less. किसका लेस है, आपका टर्पेंटाइन ऑयल का, ऑयल की और केरोसिन ऑयल की, लेकिन इसका Optical Density ज्यादा है। क्लियर? मैं इसको इरेज कर रहा हूं। अब हम जाएँगे नेक्स्ट टॉपिक्स में। We can also say that medium with a high Refractive Index, जिस मीडियम की हाई Refractive Index है जिसमें क्या होता है, in which speed of light is less, जो जितना मीडियम की Refractive Index जो है, medium with higher Refractive Index in which speed of light is less, such medium is known as optically denser medium. बात नहीं क्लियर हुआ? जिसका ऑप्टिकली डेंसर मीडियम है उसको क्या होगा, स्पीड ऑफ लाइट कम होंगे। अगर स्पीड ऑफ लाइट उसी स्पीड ऑफ लाइट से डिवाइड करेंगे आप किसको, speed of light in air, तो क्या होगा, Refractive Index जो है वो हायर हो जाएँगे। देखो इसको बोलते हैं denser medium. On the other hand medium in which speed of light is more, speed of light किसका मोर होता है, जिसका डेंसिटी, Optical Density कम होंगे उसी के तो होगा। With lower refractive index such medium is known as optically rare medium. इसको और एक बार दो तीन बार पढ़ो इस स्लाइड को और समझने, खुद समझने की कोशिश करो। तो मैंने और क्या लिखा, speed of light is higher in a rarer medium. Rarer medium जो मतलब ऑप्टिकली डेंसर जो है वो ऑप्टिकली लेस डेंसर मीडियम, इसमें क्या होगा, speed of light is higher than the denser medium. Thus क्या होगा, a ray of light travelling from rarer medium to a denser medium. जब रेयरर से डेंसर मीडियम में हो जा रहा है, आ रहा है लाइट, तो क्या होगा, उसका स्पीड ऑफ लाइट कम हो जाएँगे, that is slows down, और स्लोज डाउन होगा तो bend towards the normal. Clear? When it travels from a denser medium to a rare medium, तो क्या होगा, डेंसर मीडियम से ज़्यादा रेयर मीडियम, रेयर मीडियम में आते ही लाइट का जो स्पीड है वो ज़्यादा हो जाएँगे, इट स्पीड्स अप, और अगर स्पीड्स अप ज़्यादा होता है तो क्या होगा, it bends away from the normal, it bends away from the normal. जो हम Refractive Index की ग्लास स्लैब और वो ड्रॉ करके दिखाया था उसमें देख लो फिर से जाके, तो आपको समझ में आ जाएँगे। चलो मैं इसको इरेज करता हूँ। आप थोड़ा सा फिर से हम क्या करेंगे, आपका जो Optical Density जो है वो जो directly proportional to the Refractive Index, इसका ऊपर थोड़ी सी डिस्कस और करेंगे। तो स्टूडेंट मैं क्या बता रहा था कि ये जो Refractive Index है वो directly proportional to the Optical Density. You can say in a reverse order, optical density is directly proportional to the refractive index. इसका मतलब क्या है, जो मैंने पहले भी समझाया था, that is a medium which has the highest refractive index will have the highest optical density, और जिसका कम होगा तो Optical Density भी कम होंगे, तो इसका Refractive Index भी कम होंगे, वाइस वर्सा। ठीक है, चलो इसके पहले भी समझाया था, देखो ये एक ले लेता हूँ और भी सेकंड टाइम हम समझा रहा हूँ। ये क्या है, Refractive Index of water with respect to air और वैक्यूम। इसका क्या फॉर्मूला है, speed of light in air और vacuum divide by speed of light in water. इसका वैल्यू मैंने ऐसे ही लिख दिया 1.33 आपका उससे, आ, टेबल से। चलो speed of light in air और वैक्यूम वो कांस्टेंट है, कितनी है, 3 into ten to the power eight metre per second. तो ये जो वैल्यू है ये डिफर नहीं होता है, so it is a constant. तो हमने क्या लिखा, इसका जगह में ये के लिखा इनटू, तो क्या रह गया, 1 divide by speed of light in air, sorry water. तो मैंने क्या लिखा, 1 by speed of light in water. तो इसको क्या कैसे लिख सकता हूँ, इसका मतलब है कि ये जो Refractive Index ऑफ वाटर है वो इनवर्सली, सॉरी इनवर्सली हम बाद में बताएँगे, is proportional to 1 divide by speed of light in water. इसका मतलब है कि Refractive Index for a medium, इसका मतलब कोई भी मीडियम लो से वाटर।
यहाँ पे मैंने दिखाया था वाटर लेके is inversely proportional to the speed of light in that given medium. इसका मतलब है अगर कोई डेंसर मीडियम होता है, डेंसर मीडियम मतलब मास डेंसिटी नहीं है, ऑप्टिकली डेंसर मीडियम होता है। अगर ऑप्टिकली होता है तो क्या होता है, speed of light will be less, ठीक है। तो क्या होगा, अगर लेस से डिवाइड करोगे तो इसका वैल्यू ज्यादा हो जाएंगे। इसका मतलब है कि जो डेंसर मीडियम होगा, lesser will be the speed of light and thus a denser medium will have more refractive index value, ठीक है। A rarer medium has greater speed of light in it, तो ग्रेटर स्पीड होगा तो ये जो वैल्यू है इसका वैल्यू बढ़ जाएंगे इस बार। तो इसको डिवाइड करोगे, आ, किसको डिवाइड करोगे, वन से, तो इसका वैल्यू कम हो जाएंगे। Its refractive index value is low, तो इसका कम हो जाएंगे मतलब इसका वैल्यू आपका कम हो कम हो जाएंगे। इसका मतलब है कि इनवर्सली प्रोपोर्शनल, किसका, refractive index for a medium is inversely proportional to the speed of light in that given medium, ठीक है। और स्पीड ऑफ लाइट कब कब कम होता है, जब ये ऑप्टिकली डेंसर मीडियम होता है। आप जाके कंसेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए आप लोगों को, पॉज करके दोबारा देख लो इसको तो और खुद समझने की कोशिश करो तो ये पूरा का पूरा क्लियर हो जाएंगे आपको। अब हम क्या करेंगे, Refractive Index के ऊपर एक छोटी सी प्रॉब्लम सॉल्व करता हूं, ये भी इंपॉर्टेंट है। चलो let us read the question. Light enters from air to glass, कहां से आ रहा है, एयर टू ग्लास में आ रहा है, हैविंग Refractive Index 1.50। ये जो Refractive Index देकर रखा है किसका है, ये है ग्लास की, तो एन जी देकर रखा। हमें निकालना क्या है, what is the speed of light in the glass, और speed of light in vacuum is, vacuum और air is same, three into nearly same, three into ten to the power eight metre per second. चलो हम क्या करेंगे, अभी जो इंफॉर्मेशन हमें दे के रखा हम क्या करेंगे, इसको एक एक करके हम इसको लिखते रहेंगे। सबसे पहले मैं इसके इरेज करता हूं। हाँ, तो हमें इंफॉर्मेशन एक एक करके लिखो क्या है। सबसे पहले speed of light in vacuum is three into ten to the power eight metre per second हमने लिख लिया। और क्या देकर रखा, Refractive Index जो पहले हम बताए थे ये किसका Refractive Index है, Refractive Index ऑफ ग्लास। तो एन जी Refractive Index यहाँ पे एन एम लिखा, आप इसको एन जी भी लिख सकते हो। N G is equal to one point five zero. हमें फार्मूला स्पीड ऑफ लाइट हमें निकालना है, that is V is equal to what, हमें फार्मूला पता है N G is equal to speed of light in air और vacuum divide by speed of light in medium. Medium means यहाँ पे ग्लास है जी, ठीक है, तो सी बाई we. ओके, हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है v। चलो हम पुट करता हूँ इसका v, इसका वैल्यू एन जी का, एन जी कितनी है 1.50 और स्पीड ऑफ लाइट कितनी है v is equal to three into ten to the power eight metre per second. हमें इसका v निकालना है तो v is equal to v को यहाँ पे ट्रांसफर करो बाय क्रॉस मल्टीप्लिकेशन और ये आ जाएगा यहाँ पे, तो v is equal to three into ten to the power eight divide by one point five.
अभी इसका सॉल्यूशन किस तरह से करोगे, सॉल्व जो है आप देखो 1.5, आप एक काम करो इसको 10 से मल्टीप्लाई कर दो, इसको मल्टीप्लाई करो 10 से, 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये एक आ जाएंगे 15, और यहाँ पे कितने आया 3 into ten to the power eight into ten, that is ten to the power nine. Laws of indices, laws of exponents, ठीक है। आप तीन, तीन को डिवाइड करो 15 से, पॉइंट टू आ गया और यहाँ पे टेन टू द पावर नाइन, लेकिन ये स्टैंडर्ड फॉर्म में लेके आओ तो 2 लेके आ गया और पॉइंट टू मतलब टू बाई टेन, ठीक है, पॉइंट टू मतलब टू बाई टेन। आप 10 से अगर यहाँ इसको डिवाइड करोगे तो क्या हो जाएंगे टेन टू द पावर एट, तो आपका आंसर है two into ten to the power eight metre per second. चलो समझ में आगे होंगे। आ, मैं इसको इरेज करता हूँ। स्टूडेंट एक और एक प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, ये थियोरेटिकल प्रॉब्लम है। चलो क्वेश्चन पढ़ो। The refractive index of diamond is 2.42, what does the meaning of this statement. एक ये क्वेश्चन घुमा के भी दे सकते हैं, मैं बता रहा हूँ किस तरह से क्वेश्चन हो सकता है। इस तरह से क्वेश्चन देंगे नहीं, लेकिन घुमा के दूसरी तरह से दे सकते हैं। चलो हम समझ लेते हैं क्या है। हमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ डायमंड क्या है, speed of light in air divide by speed of light in diamond, हमें पता है। इसका मतलब है कि ये जो रेशियो, ये जो देके रखा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इसका मतलब है कि ratio of the speed of light in air divide by speed of light in diamond, ठीक है। तो इसका मीनिंग ये है कि speed of light in diamond will be reduced by a factor 2.42 compare to its speed in air. आपको क्वेश्चन इस तरह से दे सकते हैं कि speed refractive index of diamond is 2.42, then the speed of light in diamond will be increased by a factor 2.42 compared to speed in air. True or false? तो आपको बोलना है कि ये false है because it will be reduced by a factor 2.42 compared to its speed in air. तो इसको छोड़ो मत, इसको भी पढ़ते रहो, एक बार पढ़ने से आपको समझ में आ जाएंगे क्या है। क्वेश्चन घुमा के भी दे सकते हैं। आप स्टूडेंट एक वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं एमसीक्यू के लिए, very important from MCQ point of view. देखो एक चीज है, पहले कॉन्सेप्ट क्लियर करो, इसके बाद एमसीक्यू का पीछे भागो। अगर एमसीक्यू बिना पढ़ के, बिना समझ के, बिना कंसेप्ट क्लियर करके अगर एमसीक्यू का पीछे भागोगे तो आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे, आप कहीं पे अटक जाएंगे। चलो क्वेश्चन पढ़ता हूं। If the refractive index of water for light, refractive index of किसका, वाटर का, for light going from air to air या फ्रॉम एयर टू वाटर, इसका मतलब है कि refractive index of water with respect to air कितनी देके रखा, 1.33। What will be the refractive index for light going from water to air, उल्टा बोल रहा है। चलो सबसे पहले हम इंफॉर्मेशन क्या देके रखा, N W A. N W A मतलब refractive index of water with respect to air, clear is 1.33। हमें, हमें निकालना क्या है, N A W, that is refractive index of air निकालना है with respect to water, clear. हमें Refractive index की शुरुआत में मैंने एक चीज बताया था, क्या है, N A W is equal to one by N W A, that is refractive index of air with respect to air water is equal to 1 divided by refractive index of water with respect to air. तो ये वैल्यू हमें देखे रखा, refractive index of water with respect to air, medium air is 1.33, वहाँ तो ऊपर जो है 1 बाई 1.33 is equal to अगर डिवाइड करोगे तो 0.75। इसको पता है किस तरह से करोगे, ऊपर नीचे में क्या करोगे आप 100 से मल्टीप्लाई करोगे तो ऊपर आ जाएँगे 100 और नीचे कितने आएँगे 133। इसको अगर डिवाइड करोगे तो आपका आंसर आएँगे point seven, zero point seven five. Very important from the MCQ point of view. तो मैं फिर से बोल रहा हूं कि एमसीक्यू का पीछे अभी मत भागो, पूरा का पूरा पढ़ो, इसके बाद एमसीक्यू का पीछे भागो, ठीक। अब हम क्या करेंगे, लेंस के चैप्टर शुरू करेंगे। लेंसेज क्या है, ये ट्रांसपेरेंट मीडियम होगा bounded by two surfaces. Condition क्या है, at least one is spherical, at least one is spherical. दोनों भी स्फेरिकल हो सकता है, ना भी हो सकता है, लेकिन at least one, uh, surface is spherical, ठीक है। चलो, lenses are of various types और various shapes and sizes. They can however be classified into two types. एक है आपका कॉन्वेक्स एंड दूसरी है कॉन्केव। कॉन्वेक्स को कन्वर्जिंग भी, कन्वर्जिंग लेंस भी बोलते हैं, हम इसको डायग्राम बना के आपको दिखाएँगे, और कॉन्केव को डाइवर्जिंग लेंस बोलते हैं, किस लिए वो हम आपको बताने जा रहे हैं। सबसे पहले हम लेंसेज की शेप के बारे में थोड़ा सा देख लेता हूँ। कॉन्वेक्स लेंस क्या है, आपको मिरर की जो पढ़ रहे थे तो आपको याद होगा कि आपका मिरर जो है ये कौन सी मिरर है, ये है पॉलिश सरफेस। ये कौन सी मिरर है आपका, ये है आपका कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है। एक और अगर याद नहीं रहता है तो एक ये कॉन्वेक्स की शेप ले लो, तो ये आपका कॉन्वेक्स लेंसेज है, bounded by two spherical surfaces, bounded by two surfaces, one of which is at least spherical. ये आपका स्फेरिकल हो गया। दूसरी ऐसा भी हो सकता है, सॉरी आ, सीधा लाइन है, ऐसा भी हो सकता है, और नहीं तो ये है और ये है, ठीक है। ये है आपका स्फेरिकल, ये है आपका centre, that is optical centre, हम बाद में बताएँगे। चलो convex lens, there are, there are different types of convex lens. अगर दोनों ही स्फेरिकल सरफेस होता है इस तरह से तो इसको बोलते हैं बायो कॉन्वेक्स, और एक spherical surface at least one spherical तो आपको इसको बोलेंगे प्लेनो कॉन्वेक्स। क्लियर? अब हम देखो क्या लिखेंगे, a lens may have two spherical surfaces, दो स्फेरिकल सरफेसेस, ये है may have two spherical surfaces और bulging outwards, such lens is called double convex lens. इसको बोलेंगे डबल कॉन्वेक्स लेंस और बाय कॉन्वेक्स लेंस और simply a convex lens. It is thicker, देखो इसमें थिकर इन द मिडिल और as compare to the edges, और ये है plano convex, one is spherical and, uh, other is plane, ठीक है, क्लियर। मैं इसको इरेज करता हूं।
ये है आपका एक कॉन्वेक्स लेंस। हमने क्या बताया था, कॉन्वेक्स लेंस को कन्वर्जिंग लेंस भी बोलते हैं, that is rays are converge to a single point. किस तरह, किस लिए मैं बता रहा हूँ। सो, आ, ये है आपका optical centre at the middle of the lens, lens. This is the principal axis. आप एक काम करो, this is the at point, I will not tell ये कौन सी पॉइंट है। सबसे पहले अरे एफ टू लिख भी दिया कि कोई बात नहीं, आपको दो स्फेरिकल सरफेसेस है तो दो आपका फोकल लेंथ होंगे, दैट इज फोकस होंगे। चलो एफ वन एफ टू। आप देखो कोई भी पैरेलल रे जो जाएँगे तो क्या होगा, कॉन्वेक्स लेंस क्या करेंगे, ये, ये यहाँ पे आके आपका इंटरसेक्ट हुआ, ठीक है, क्रॉस करके निकाल गया। चलो एक रे और ले लेता हूँ पैरेलल, देखो ये भी उसी पॉइंट से निकाल रहा है। चलो नीचे से भी ले लेता हूँ, तो parallel rays are converging to a point. ये कौन सी पॉइंट है, दिस इज कॉल्ड फोकस, ठीक है। ये हम डिस्कस करेंगे बाद में, यहाँ पे हमारा खाली बोलेंगे converge, convex lens converges light rays as shown in the figure. Hence convex lens are called converging lens. ये याद रखो, convex lens मतलब converging parallel rays आएँगे तो वो फोकस से पास हो जाएँगे। क्लियर? अब हम जानने की कोशिश करूँगा कॉन्केव लेंस किस तरह से होता है। दैट इज ये भी स्फेरिकल सरफेसेस है, bounded by two spherical surfaces, at least one spherical surfaces. अगर दो स्फेरिकल सरफेसेस होता है तो बोलेंगे बायकॉनकेव। सबसे पहले ये एक, एक चीज याद करो, ये कौन सी, कौन सी मिरर है आपका, ये है आपका पॉलिश्ड सरफेस, ये है आपका कॉन्केव मिरर, ठीक है। It is also a it is also a part of a spheric of a sphere, hollow sphere. चलो एक और ले लेता हूं आपका कॉन्केव मिरर, तो इसको ये भी एक part of a spherical hollow sphere, तो इसको ऐसा करेंगे तो कौन सी बन जाएँगे, कॉन्केव लेंस बन जाएँगे, ठीक है। चलो ये याद रखने के लिए, एक टेक्टिक से याद रखने के लिए आपको ये मैंने बताया था, मिरर की याद करके आप कॉन्केव लेंस भी याद कर सकते हो। तो देखो एक at least one surface is to be part of a sphere, that is spherical. दूसरी प्लेन भी हो सकता है आपका कॉन्वेक्स लेंस की तरह। तो देखो यहाँ पे देखो थिनर और एजेस जो है वो थोड़ा सा आ, थिन, आ, ये थिकर हो गया, ठीक है। तो हम किस तरह से डिफाइन करेंगे, ये है double concave lens. Double concave lens और बाय कॉन्केव लेंस। Double concave lens is bounded by two spherical surfaces curved inwards. ये है यहाँ पे थोड़ा सा कार्व्ड इनवर्ड्स हो गया, it is thicker at the, यहाँ पे थिकर हो गया और थिन एट द मिडिल, ठीक है। Double concave lens is simply called a concave lens. लेकिन कॉन्केव लेंस जो है प्लेनो कॉन्केव भी हो सकता है आपका कॉन्वेक्स लेंस की तरह। चलो लेंस के बारे में थोड़ी बहुत आइडिया हमें हो गया। अब हम देखेंगे इसका डाइवर्जिंग क्यों बोलते हैं इसको।
ये है आपका एक concave lens, sorry concave lens. अब देखो क्या है, ये है आपका ऑप्टिकल सेंटर, ये है आपका principal axis, लो ray parallel to the principal axis. ये जो रे है आप ये क्या कैसे जाएँगे, ये देखो ये डाइवर्ज हो रहा है। चलो एक और पीछे से जब हम इसको ट्रेस आउट करेंगे तो एक पॉइंट से वो टच करेंगे प्रिंसिपल एक्सिस को। चलो और एक यही है आपका प्रिंसिपल फोकस। चलो अगर यहाँ से कोई रे यदि प्रिंसिपल एक्सिस से जाएँगे तो कोई रिफ्लेक्शन नहीं होगा, ये सीधा आर पार स्ट्रेट निकाल जाएँगे, ठीक है। चलो एक रे और ले लेता हूँ parallel to the principal axis, तो क्या होगा, ये भी डाइवर्ज होगा। अगर इसको बैकवर्ड से ट्रेस करता हूँ, देखो ये फोकस से वो निकाल जाता है, ठीक है। ये देखो तो क्या होगा कि ये जो रेज है डाइवर्जिंग जो है appear to diverge from a single point that is F one, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, इसको डाइवर्जिंग लेंस बोलते हैं। तो क्या बोलेंगे, a concave lens diverges light ray as shown in the figure, and such lenses are also called diverging lenses. ये आपका क्लास सेवन की एक्चुअली कॉन्सेप्ट है, क्लास सेवन में भी पढ़ चुके हो आप। चलो स्टूडेंट, अब हम लोग लेंस चैप्टर की मेन कोड की तरह जा रहा हूं। सबसे पहले देखो image formation by a convex lens. Convex lens आपको याद है कॉन्वेक्स मिरर किस तरह से होता है, ये है आपका पॉलिश सरफेस, ये है आपका कॉन्वेक्स मिरर। तो कॉन्वेक्स लेंस कैसा होंगे, आ, अब दिखा रहा हूं आपको। ये है कॉन्वेक्स लेंस, दो जोड़ दो, ये part of sphere one sphere, एक और ले लो पार्ट ऑफ वन स्फीयर, लेकिन यह कोई पॉलिश सरफेस नहीं, नहीं होता है, ये ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है। लेकिन आपको याद करने के लिए मैंने ये थोड़ा सा दिखाया टैक्टिस। चलो अब ये है आपका एक कॉन्वेक्स लेंस है, ये है आपका optical centre, middle of the lens, ये है आपका प्रिंसिपल एक्सिस, और क्या है आ, एक ऑब्जेक्ट लो एट इंफिनिटी में, ये है आपका ऑब्जेक्ट है ए बी, ठीक है। मैंने यहाँ पे ड्रॉ नहीं किया, ऑब्जेक्ट से जो इंफिनिटी में कोई ऑब्जेक्ट होंगे तो किस तरह से रे आएँगे आप एज्यूम कर लो, ये parallel to the principal axis. और क्या है, parallel to the principal axis होंगे तो कहाँ से पास हो जाएँगे, वो एक वो फोकस से पास हो जाएँगे। इसको आ, ये है आपका फोकस, ये फोकस से पास हो जाएँगे। इसको आप एक्चुअली एफ वन नहीं एफ टू लो, क्योंकि ये जो स्पेयर है और पार्ट ऑफ स्पेयर इसका एक होगा, और ये जो है ये है यहाँ पे होंगे आपका एफ वन, ठीक है, एफ वन, ठीक है। एक पैरेलल रे और लो, वो भी क्या करेंगे आपका फोकस से पास हो जाएँगे। पैरेलल रेज रूल है ये, अगर rays parallel to the principal axis always pass to the pass through focus. चलो एक और ले लेता हूँ, ये भी फोकस से पास हो रहा है, ये भी पैरेलल रेज ले रहा हूँ, ये फोकस से पास हो रहा है। तो देख रहे हो कि इमेज जो है कहाँ पे फॉर्म होंगे, actual intersection of rays that is F one पे।
एफ टू में एफ टू में फॉर्म हो रहा है। तो हम क्या लिखेंगे, what is your object, position of the object is at infinity. अब हम कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इमेज आएँगे, कहाँ पे फॉर्म हो रहा है, पोजीशन ऑफ द इमेज कहाँ पे, एट एफ टू पे फॉर्म हो रहा है, on the other side of the lens. On the other side of the lens किस लिए बोला, क्योंकि ऑब्जेक्ट है यहाँ पे और इमेज कहाँ पे फॉर्म हो रहा है, इमेज हो रहा है लेंस की अदर साइड पे, इसलिए मैंने लिखा on other side of the lens. ठीक है, अब देखो साइज ऑफ द इमेज, ये बिल्कुल पॉइंट है, highly diminish to a point, highly diminish to a point. अब देखो यहाँ से पता ही नहीं चल रहा कि ये, ये इन्वर्टेड है या इरेक्ट है, लेकिन अगर एक्चुअल इंटरसेक्शन से कोई इमेज फॉर्म होता है तो इमेज इज रियल। और मैंने क्या बताया था, रियल होगा तो आप आंखें मूंद के इसको इन्वर्टेड लिख दो, अगर वर्चुअल होंगे तो आंखें मूंद के आपको क्या लिखना है, इरेक्ट लिखना है। ठीक है, आप देखेंगे यूजेस क्या है। देखो, because of this property, a convex lens used, used as a burning glass, क्योंकि वो सन रे क्या करेंगे, एक पॉइंट पे लेके आएँगे, that is it will be, that will be an image of sun. ठीक है, तो इसलिए ये प्रॉपर्टी को कॉन्वेक्स लेंस किसमें यूज होता है, बर्निंग ग्लास। चलो मैं इसको इरेज करता हूँ। आई थिंक ये एक्चुअली कंसेप्ट जो है, अगर मिरर का कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया तो लेंस जो है कुछ भी नहीं है, खूब जल्दी हम खत्म करवा देंगे। तो मैं बोलूँगा कि जो फर्स्ट पार्ट ऑफ लाइट है वो ठीक तरह से पढ़ो तो लेंस जो है आपका कुछ टाइम ही नहीं लगेंगे। अब हम देखते हैं हाउ इमेज इज फॉर्म्ड। कब? जब आप ऑब्जेक्ट को कहाँ प्लेस कर रहे हो, beyond twice F one but not at infinity. Twice F one means C में, सी के beyond C one, that is centre radius of curvature के बाहर आप करेंगे। ठीक है, चलो आप लेंस ले लो एक, this is the convex lens, ये है आपका ऑप्टिकल सेंटर ओ, ठीक है, ये है प्रिंसिपल एक्सिस और एक ऑब्जेक्ट, आ, पहले हम एफ वन को देख लेता हूँ कहाँ पे है। आपने ये लिया एफ वन और ये लिया twice F one, that is C one, that is centre of curvature. यहाँ पे भी एफ टू ले लो। अच्छा, एफ टू हमने बाद में दिखा रहा हूँ। चलो ये है आपका ऑब्जेक्ट ए बी, कहाँ पे प्लेस किया, beyond twice F one, that is beyond C one. चलो हम सबसे पहले क्या लेंगे, बट यहाँ पे देखो एक चीज देखो, but not at infinity, that is all the rays should not be parallel. आप क्या करोगे, सबसे पहले एक पैरेलल रेज लो मिरर की तरह, तो ये जो रेज है आफ्टर रिफ्लेक्शन कहाँ से पास होंगे हम बता रहा हूँ आपको। ये है एफ टू, ये है आपका twice F, twice F two, that is C two, यहाँ पे आप लिख सकते हो this is C two, that is two, centre of curvature. तो रेज जो है आपका रिफ्लेक्ट किस, किस तरह से होंगे, आपका एफ टू से पास हो जाएँगे, फोकस से पास हो जाएँगे। एक रे और लो from A through the optical centre, तो क्या होगा आपका ये जो रे है ये कहीं पे सीधा पास हो जाएँगे because it passes through the optical centre. और क्या है, अब ऑल्टरनेटिवली एक रे ले सकते हो फ्रॉम ए, आप प्रिंसिपल फोकस से जा रहा है। अगर देखो रे जो पैरेलल जा रहा था, रे जो पैरेलल जा रहा था तो कहाँ से पास हो रहा था, फोकस से पास हो रहा था। अगर फोकस से पास करवाओगे इस बार तो रे किस तरह से जाएँगे, it will be parallel to the principal axis. अब देखो कहाँ पे इंटरसेक्शन हो रहा है, देखो ऐसे जो रे आ रहा है वो देखो कहाँ पे एक्चुअली इंटरसेक्शन हो रहा है, इस पॉइंट पे हो रहा है, that is twice F two and twice F two के बीच में हो रहा है कहीं पे। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एक पैरेलल, सॉरी परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे। तो ये जो ए का इमेज जो है यहाँ पे फॉर्म हो रहा है, this is actually this is A dash and this is B dash, this is B dash. तो हम क्या बोलेंगे, हम इसको इरेज कर लेता हूँ पहले, हम इरेज कर दिया। आप देखो कहाँ पे एक चीज और बता रहा हूँ इसमें, आपका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कहाँ पे है, that is ये जो डिस्टेंस है ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, दिस टू दिस। तो हम इसको इस तरह से हम डिनोट कर रहा हूँ। देखो ये है आपका object distance and this is your image distance, that is V. चलो हम क्या लिखेंगे, आप पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट कहाँ पे है, बियॉन्ड ट्वाइस एफ वन, ये है आपका ट्वाइस एफ वन, इसका पीछे आप रखा that is beyond twice F one. Image कहाँ फॉर्म हो रहा है, हम लिखेंगे characteristics of the image, what is image formed between F two and twice F two, कहीं पे आपका इमेज फॉर्म हो रहा है, लेकिन on the other side of the lens, पहले बताया था other side of the lens आपका ऑब्जेक्ट है यहाँ पे, इमेज फॉर्म हो रहा है यहाँ पे, तो हम बोलेंगे other side of the lens. आप हम कैरेक्टरिस्टिक्स में क्या बताएँगे, साइज ऑफ द इमेज। ये देखो ये ए बी है, आप देख पा रहे हो यहाँ पे ये स्मॉल हो गया, दैट इज डिमिनिश्ड हो गया। आप देखो ये जो इमेज फॉर्म हो रहा है किस तरह से फॉर्म हो रहा है, actual intersection of the reflected rays. तो क्या होगा, रियल होंगे, और रियल होगा तो ये आंखें मूंद के आपको इन्वर्टेड लिखना है। चलो मैं इसको इरेज करता हूं। अब देखो इसका यूजेस क्या है। एबव प्रॉपर्टी, ये जो प्रॉपर्टी है used in correction of farsightedness in the human eye, correcting the farsightedness in the human eye. अभी farsightedness क्या है हम बता रहे हैं आपको। देखो farsightedness मतलब ये इसको बोलते हैं हाइपरोपिया, आ, तो is the inability of the eye to focus on nearby objects, that is problem आपका कहाँ पे है, जब नियर बाई प्रॉब्लम होता है तो इसको बोलते हैं फारसाइटेडनेस। फारसाइटेडनेस मतलब दूर की ऑब्जेक्ट देखने में आपका कोई प्रॉब्लम नहीं है। The farsighted, farsighted eye has no difficulty viewing distant objects. Actually ये जो प्रॉब्लम होता है आपका 40-45 के बाद ही होता है, ये फारसाइटेडनेस सबको ही होता है, बच्चों के भी होता है, लेकिन बच्चों का जो मसल है, आई मसल है, वो एडजस्ट कर सकते हैं, तो आपका जो इमेज है वो रेटिना के ऊपर आता है। लेकिन उम्र होने के बाद जो क्या होता है, आपका मसल जो है वो थोड़ा सा स्टिफ हो जाता है, तो इमेज जो है वो क्या करते हैं, आपका रेटिना के पीछे फॉर्म हो जाता है, बिहाइंड योर रेटिना। तो इसमें आपका नज़दीकी जो, जो देखने के लिए, इसमें रीडिंग करने के लिए आपका प्रॉब्लम होता है, जिसको बोलते हैं फारसाइटेडनेस और हाइपर, हाइपरोपिया। ठीक है, और एक चीज है कहाँ पे यूज करेंगे, फोटोग्राफिक कैमरा, जहाँ पे क्या होता है, small image of an object is formed. Small image हो गया, ऑब्जेक्ट इज फॉर्म्ड कहाँ पे, on the film placed between F two and twice F two. Clear? तो आप लेंस की जब पढ़ेंगे डायग्राम के साथ साथ इसका यूजेस भी पढ़ते रहो और थोड़ा सा लॉजिक भी समझ, समझ, समझने की कोशिश करो, इसका ऊपर भी आपका एमसीक्यू में क्वेश्चन आ सकता है। Now we shall see how the image is formed. कब? जब हम ऑब्जेक्ट को प्लेस करेंगे at twice F one, that is C, that is C one के ऊपर। ठीक है, चलो एक लेंस ले लेता हूँ। This is the convex lens, this is the optical centre, this is the principal axis. ठीक है, आप एफ वन एफ टू को हम डिनोट करते थे, करते हैं। This is F one and this is twice F one, that is just double, actually this is the centre of curvature, इसको सी वन भी हम बोलेंगे। ये है आपका F two, this is your twice F two, that is C two. Clear? अब हम ऑब्जेक्ट प्लेस करें कहाँ पे, at twice F one, that is C one के ऊपर। चलो एक ऑब्जेक्ट ले लेता हूँ ए बी, ये है आपका ए बी। आप सबसे पहले एक parallel raise low, parallel to the principal axis. आपको पहले बताया था जब ray parallel to the principal axis होगा तो कहां से पास होंगे, फोकस से पास हो जाएंगे। चलो एक रे और कहां पे लोगे, थ्रू ऑप्टिकल सेंटर, ये सीधा निकल जाएंगे क्योंकि ये ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रहा है एज पर रूल। ठीक है, तो देखो ऐसे जो रे आ रहा है कहाँ पे इंटरसेप्ट हो रहा है, यहाँ पे इंटरसेप्ट हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ से एक परपेंडिकुलर खींचो तो आपका इमेज जो है, ए का इमेज देखो नीचे फॉर्म हो रहा है नीचे, तो ये होगा आपका inverted, this is A dash and this is your B dash. ठीक है, अब देखो हम लिखते हैं पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट कहाँ पे बैठा है, एट ट्वाइस एफ वन और alternatively you can see that it is C one. अब हम characteristics of the image, image हम फॉर्म देखते हैं क्या है, इमेज कहाँ फॉर्म हुआ है। देखो पोजीशन ऑफ द इमेज कहाँ पे है, एट ट्वाइस एफ टू और सी टू में फॉर्म हो रहा है, लेकिन बोलेंगे on the other side of the lens, क्योंकि आपका ऑब्जेक्ट यहाँ पे है, लेंस यहाँ पे है और इमेज फॉर्म हो रहा है दूसरी साइड पे, तो बोलेंगे other side of the lens. Size of the image देखो ए बी और A dash B dash of the same size, that is हम लिखेंगे size of the image same size of the object. और क्या लिखेंगे, नेचर ऑफ द इमेज क्या है, एक्चुअल इंटरसेक्शन ऑफ द रेज, इसीलिए हम बोलेंगे दिस इज रियल, और रियल बोलेंगे तो आके वो क्या हमें लिखना है, दिस इज इन्वर्टेड। चलो हम पहले इरेज करता हूं यूजेस पढ़ने के पहले। अब हम देखेंगे इसका यूजेस क्या है। Above property is used in terrestrial telescope to see the distant earthly object. देखो ये जो वर्ड है अर्थली, ये आपका स्टार देखने के लिए नहीं है, ये प्रॉपर्टी यूज करता होता है आपका दूर की बिल्डिंग, दूर की माउंटेन, पेड़ पौधा देखने के लिए दूर की, तो अर्थली ऑब्जेक्ट्स को देखने के लिए ये एक आपका यूज होता है। चलो हम इसको डिलीट करते हैं।
अब हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट को कहाँ प्लेस करेंगे, placed between twice F one and F one. ठीक है, हम एक मिरर सॉरी लेंस ले लेते हैं, this is the convex lens, this is the optical centre पहले की तरह O, and this is the principal axis, this is the F one, this is the twice F one that is C one, and इधर भी लो F two that is, और ले लेता हूँ twice F two that is आपका सी टू। आप ऑब्जेक्ट कहाँ प्लेस करेंगे, twice F one and F one के बीच में। आप जब ड्रॉ करेंगे तो नाप के कर लीजिएगा तो इमेज ठीक तरह से फॉर्म होंगे। तो आप आपको क्या कहाँ बैठाना है, F twice F one and F one के बीच में कहीं पे आप बैठा दो। ये ऑब्जेक्ट है आपका ए बी। सबसे पहले पहले की तरह क्या करेंगे, एक रे लेंगे parallel to the principal axis, वो कहाँ से पास होंगे, आपका फोकस से पास हो जाएंगे। और एक रे लो आपका थ्रू ऑप्टिकल सेंटर, देखो कहाँ पे इंटरसेक्शन हो रहा है, यहाँ पे इंटरसेक्शन हो रहा है, कहाँ से कौन सी किसका, ए का, ए का जो ए से जो रे आ रहा है वो यहाँ पे इंटरसेक्शन हो रहा है। तो आप क्या करेंगे, एक परपेंडिकुलर खींचेंगे एक्सिस के ऊपर, प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर, तो आपका इमेज बन गया A dash B dash, that is inverted. अब तो हम क्या लिखेंगे, position of the object between twice F one and F one. अब हम कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द इमेज लिखेंगे, पोजिशन ऑफ द ऑब्जेक्ट कहाँ पे है, between twice, between, sorry, uh, sorry, beyond twice F2, ये आपका twice F2 का बाहर, that is C2 का बाहर आपका इमेज फॉर्म हो रहा है on the other side of the lens, because आपका ऑब्जेक्ट यहाँ पे है, ये आपका लेंस है और इमेज फॉर्म हो रहा है on the other side of the object. तो other side of the object हम लिखेंगे other side of the lens. Characteristics of images में और क्या लिखेंगे, साइज ऑफ द इमेज। देखो ये है आपका ए बी टिंगू था, यहाँ पे आकर जो इमेज पड़ा है ये एनलार्ज्ड हो गया, ठीक है। अब देखो nature of the image, actually ये जो है actual intersection of the reflect rays, तो हम बोलेंगे रियल, और क्या बोलेंगे यहाँ पे आंखें बूंद के इन्वर्टेड, यहाँ दिखाई भी दे रहा है ये ए डैश बी डैश, ठीक है। अब इसका हम इरेज करते हैं पहले। आप देखो इसका यूजेस क्या है, the above property used in the used in an optical projector when an enlarged image of small slide. Suppose ये एक स्मॉल स्लाइड है, इसका देखो एनलार्ज इमेज फॉर्म हो जाएंगे ऑन द स्क्रीन. तो it is used, uh, in the, uh, in a, uh, used in an optical projector when an enlarged image of slide, a small slide is formed on the screen. ठीक है, आप साथ साथ में क्या करेंगे, यूजर भी पढ़ते रहो, कोई भी क्वेश्चन करके बैठ जाएंगे। अब हम देखेंगे when the object is placed at F1, पहले की तरह एक ले लो convex lens, optical center, principal axis, ये है आपका F1, ये है आपका twice F1 that is C1, ये है आपका F2 that is आपका twice F2 that is C2। आप ऑब्जेक्ट कहाँ पे लेंगे, एट F1 पे ले लोगे, यहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट बैठा दो, that is आपका ए बी। सबसे पहले एक पैरेलल रेज लो, parallel to the principal axis, तो आपका कहाँ से पास होंगे, F2 से पास होके निकाल जाएँगे, ठीक है। और एक रे लो from A through the optical centre, ये सीधा यहाँ से निकल जाएँगे, ठीक है। आप देखो ये जो है आपको मिरर की आप याद कर लो, अगर याद नहीं है तो पार्ट वन फिर से देख लो, तो क्या होगा आपको याद हो जाएँगे। देखो मैं बता रहा हूँ, पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट कहाँ पे है, हमने बैठाया एट एफ वन, ठीक है। आप देखो characteristics of the image, image कहाँ पे फॉर्म हो रहा है, इमेज फॉर्म हो रहा है at infinity. Position of the image, image is formed at infinity on other side of the lens, ठीक है। Size of the image highly enlarged और nature of the image real होगा, क्योंकि हमने बोला, हमने क्या लिखा है, image is formed at infinity on other side of the lens, तो रियल होगा, और रियल होंगे तो इन्वर्टेड होंगे। तो ये जो इसका जो यूजेस है, एबव प्रॉपर्टी यूज कहाँ पे हो रहा है, इन अ सर्च लाइट, इसलिए कि ये पैरेलल बीम जा रहा है तो ये सर्च लाइट में यूज होता है। A powerful lamp is placed at the principal focus of a convex lens when a powerful parallel beam of light is produced. इसीलिए पैरेलल बीम अगर प्रोड्यूस होता है तो हम कहाँ पे यूज कर सकता हूँ इसको, इसको यूज करता हूँ सर्च लाइट की तरह। तो हमने लिखा property search in a search light, ये है आपका सर्च लाइट। क्लियर स्टूडेंट, ये एक स्पेशल केस है when the object is placed between F1 and optical center. It is very important क्योंकि ये एक्सेप्शनल है। चलो एक मिरर ले लो, कौन सी, कॉन्वेक्स मिरर, ऑप्टिकल सेंटर आपका principal axis F1, F2, sorry F1 twice F1 that is C1, ये है आपका F2 twice F2 that is C2। कहाँ पे ऑब्जेक्ट बैठाना है, placed between F1 and optical center, that is this is your F1 and this is your optical center. तो प्लेस करो एक ऑब्जेक्ट AB, आप पैरेलल रेज लो पहले की तरह, फोकस से कहाँ से पास होंगे, फोकस से पास हो जाएँगे। एक लो ऑप्टिकल, ये लो ऑप्टिकल सेंटर के अंदर से, तो ये स्ट्रेट पास हो जाएँगे। आप देखो इमेज कहाँ फॉर्म हो रहा है। आप क्या करोगे, इस ये जो रिफ्लेक्टेड रेज है इसको ट्रेस बैक करो, ठीक है। ये जो रिफ्लेक्टेड रेज है इसको, इसको भी आप ट्रेस बैक करो, तो कहाँ पे हो रहा है, यहाँ पे आके नॉट एक्चुअली वर्चुअली यहाँ पे इंटरसेक्ट हो रहा है। वहाँ से परपेंडिकुलर खींचो एक्सिस का ऊपर, तो यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो रहा है, ए से जो इमेज रे गया उसको जब ट्रेस बैक किया तो ए का इमेज कहाँ पे बन दिखेंगे आप, ए डैश पे दिखेंगे। That is it is A dash B dash. Okay, that is it is erect and it is virtual also. तो आप क्या लिखेंगे, position of the very important है, ये एक्सेप्शन है, मतलब आपका इंपॉर्टेंट है। मिरर में भी हमने एक्सेप्शन दिखाया था। तो पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट कहाँ पे है, between F two, sorry between F one and optical centre O. और characteristics of the image, position of the image कहाँ फॉर्म हो रहा है, image is formed on the same side of the object. ये है object on the same size, sorry same side of as the object. और क्या है, साइज ऑफ द इमेज, देखो ये छोटा था, एनलार्ज हो गया, तो हाँ ये है एनलार्ज हो गया, तो हम कहाँ पे यूज करेंगे, माइक्रोस्कोप में यूज करेंगे, कोई छोटा सा चीज को देखने के लिए, जैसे वेव पैटर्न की, क्लॉथ का जो वेव पैटर्न है उसको देखने के लिए हम बातें बताएंगे। तो size of the image is enlarge और नेचर ऑफ द इमेज, देखो ये नॉट एक्चुअल इंटरसेक्शन से नहीं बन रहा है, हम जब पीछे से ट्रेस आउट कर रहा हूं तो जाके आपका इंटरसेक्शन हो रहा है, तो ये वर्चुअल एंड इरेक्ट, वर्चुअल होंगे तो इरेक्ट है, ठीक है। आप देखो हम क्या लिखेंगे, the same properties used in microscope. मैंने हमने पहले बताया था कि इस, ये जो है माइक्रोस्कोप में यूज होंगे टू स्टडी बायोलॉजिकल स्पेसिमेन। और क्या है, in seeing clearly the wave patterns of the cloth to read fine print. तो वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा आप ठीक तरह से देख लो। और एक चीज बता रहा हूँ आपका क्वेश्चन इस तरह से काफी मतलब स्मॉल शॉर्ट क्वेश्चन इस तरह से आएंगे, जैसे एमसीक्यू में find the, uh, tell the, uh, state the nature of the uh, image formed when an object is placed between F1 and optical center. तो आपको टेबल देंगे बाद में, वो टेबल याद कर लो। अगर टेबल में आपको भूल गया एग्जाम हॉल में तो साथ साथ ये एक मिनट में आपका ड्रॉ हो जाएंगे, आपका रे डायग्राम की नॉलेज है तो, तो आप एक मिनट में रे डायग्राम यूज करके आप देख सकते हो कि इमेज किस तरह से बन रहा है। तो मैं वो एक इमेज दूंगा आपको, ये एक टेबल, वो टेबल याद कर लो तो आपको आसानी हो जाएंगे। तो स्टूडेंट ये आपका टेबल है जहाँ पे अभी जो जितना हमने देखा रे डायग्राम करके जो हमने इमेज फॉर्म कर किया वो सारे को इस टेबल में है। इस टेबल को आप याद कर लो। जैसे इन्फिनिटी, अगर ऑब्जेक्ट की पोजीशन इन्फिनिटी में होंगे तो पोजीशन ऑफ द इमेज कहाँ पे होंगे, फोकस पे, highly diminished, real and inverted. Beyond twice F one तो कहाँ पे होंगे, between F two and twice F two, ये डिमिनिश्ड होंगे, real and inverted. At twice F one, at F two में इमेज होंगे of the same size of the object और रियल एंड इन्वर्टेड। ठीक है, इसी तरह से ये है आपका वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि इसी जगह में आपका सारे रियल इमेज फॉर्म हो रहा था, लेकिन इस केस में आपका क्या होगा, virtual and erect, very important. तो ये टेबल मैं सजेस्ट करूंगा आपको याद कर लो। अगर एग्जाम हॉल में भूल जाते हो तो एक मिनट में रे, रे डायग्राम ड्रॉ करके, करके भी आप सही आंसर आप निकाल सकते हो। तो हम क्या करेंगे, अभी इसको इरेज कर रहा हूँ नेक्स्ट स्लाइड में जाने के लिए।
अब हम देखेंगे कॉन्केव लेंस किस तरह से इमेज फॉर्म करता है। सबसे पहले हम लेंगे ऑब्जेक्ट इज एट इन्फिनिटी। आपको याद है कॉन्केव लेंस, कॉन्केव मिरर किस तरह से होता है। This your concave mirror. एक कॉन्केव मिरर भी और लो, इसका उल्टा करके तो आपका हो जाएँगे कॉन्केव लेंस। ठीक है, इसको कुछ भी नहीं है, ये इसको याद रखने के लिए मैंने ये एक बनाया था। चलो आप ले लो एक लेंस। ये कौन सी लेंस है? कॉन्केव लेंस है, ऑप्टिकल सेंटर है, प्रिंसिपल एक्सिस है। ये आप ऑब्जेक्ट लोगे at infinity. So this is your A, this is your B. मैंने यहाँ पे ड्रॉ करके नहीं दिया। तो आप जब कोई भी ऑब्जेक्ट एट इन्फिनिटी में होंगे तो किस तरह से रे लेंगे, लेंगे आप parallel to the principal axis. यहाँ पे आने के बाद ये क्या होगा, डाइवर्ज हो जाएँगे इस तरह से। आप एक काम करो, इसको ट्रेस बैक करो। ट्रेस बैक करने से आप दिखा क्या दिखोगे, ये जो F1 है वो F1 से वो आपका लगेगा कि अपियर टू डाइवर्ज। चलो एक आ, यहाँ पे प्रिंसिपल एक्सिस से जब लेंगे तो ये रे क्या करेंगे, आर पार हो जाएँगे, it will go straight. So take one more parallel ray to the principal axis, ये भी डाइवर्ज हो जाएँगे। इफ यू ट्रेस बैक तो ये भी लगेगा कि diverge from F1, appear to diverge from F1. So इसका मतलब है कि ये इमेज जो है वर्चुअल है। आप वर्चुअल होंगे तो ये तो दिखाई नहीं दे रहा है because size of the object is point size, तो ये होगा इरेक्ट, क्योंकि वर्चुअल लिखने से आपको इरेक्ट लिखना है। तो position of the object is infinity, मैं इसको इरेज कर लेता हूँ। ऑब्जेक्ट इज एट इन्फिनिटी। हम, हम कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द इमेज देखेंगे कहाँ पे है और इमेज कहाँ पे फॉर्म हुआ। Image is formed at F1 on the same side as the object, क्योंकि आपका ऑब्जेक्ट यहाँ पे है, ऑन द सेम साइड में ये इमेज फॉर्म हो गया। साइज ऑफ द इमेज क्या है, pointed, highly diminish to a point. ठीक है, और देखो नेचर ऑफ द इमेज ये है नॉट बाय एक्चुअल इंटरसेक्शन। हमने जो ट्रेस बैक किया रिफ्लेक्टेड रेज को तो लगेगा कि appear to diverge from F1। So nature of the image is virtual, और ये पॉइंट साइज है, आपको पता ही नहीं चल रहा है, तो आपको वर्चुअल होंगे। तो मैंने क्या बताया था, इसको लिखोगे इरेक्ट, और रियल होता है तो इन्वर्टेड। चलो इसका ये जो प्रॉपर्टी है कहाँ पे यूज हो रहा है ये हम देखेंगे अभी। देखो above property is used in Galilean telescope when the concave lens acts as an eye lens. तीन तरह से लेंस होता है, ऑब्जेक्ट लेंस, आई लेंस। तो अभी ये बाद में देखेंगे हम लोग। आप खाली ये लिख लो कि above property is used in Galilean telescope. Clear? हम इसको इरेज करता हूँ so that you could see clearly. ठीक है, now we shall see how an image is formed when object is placed between infinity and optical center O of the lens. That is, हम इस बार रे जो है सारे रे को पैरेलल नहीं रहेंगे, हम ऑप्टिकल सेंटर से भी देखेंगे क्या होता है। ये है आपका लेंस, कौन सी लेंस है, कॉन्केव लेंस। ये आपका क्या है, ऑप्टिकल सेंटर। ये आपका क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस। लो F1, F2, that is twice F, twice F1। ये लो आपका ऑब्जेक्ट कहाँ पे बैठा है, between infinity and optical center, that is anywhere except infinity. ठीक है, चलो हमने पहले लिया एक parallel ray to the principal axis, क्या होगा, ये डाइवर्ज हो जाएंगे और अगर ट्रेस बैक करता हूं तो एफ वन से पास होंगे। अब एक रे लो थ्रू दी ऑप्टिकल सेंटर, ये आर पार हो जाएंगे क्योंकि ये ऑप्टिकल सेंटर से जा रहा है। अब देखो इमेज कहाँ पे फॉर्म हो रहा है, ये रे ऐसे गया, एक्चुअली स्ट्रेट निकल गया। अब जो यहाँ से जो पैरेलल रेज आया तो ये रिफ्लेक्ट हो गया। जब ट्रेस बैक कर रहा हूँ तो यहाँ पे आके दोनों रे लगेगा कि इंटरसेक्ट हुआ। तो यहाँ से एक परपेंडिकुलर खींचो, that is A dash B dash, ठीक है, क्योंकि ये ए डैश बी डैश क्यों है। अब देखो ऐसे जो रे रिफ्लेक्टेड होके आया है आपका, यहाँ से ये है आपका इंटरसेक्ट कर रहा है ए डैश से, तब that means image is virtual, क्योंकि ये जो रिफ्लेक्टेड रे है आप ट्रेस बैक किया तब जाके इंटरसेक्शन हुआ। ट्रेस बैक करके जो इमेज फॉर्म होगा तो ये होगा वर्चुअल, और वर्चुअल होगा तो ये होंगे इरेक्ट। तो हम क्या लिखेंगे, position of the object anywhere between infinity and the optical centre. और क्या है characteristics of the image, image कहाँ पे फॉर्म हो रहा है, position of the image between, this image is formed between optical center O and F1 and on the same side as the object. यहाँ पे अभी ऑब्जेक्ट हुआ, आपका इमेज भी उसी साइड में ही फॉर्म हुआ। तो हम लिखेंगे साइज ऑफ द इमेज, देखो ये देखो ये भी ये छोटा हो गया तो इमेज लिखेंगे डिमिनिश्ड। और नेचर ऑफ द इमेज क्या है, ये by virtual and erect image form हुआ, क्योंकि ये ट्रेस बैक करने से आपका इमेज यहाँ पे लगेगा कि इंटरसेक्ट हुआ, तो इट इज ए वर्चुअल, और वर्चुअल होंगे तो इरेक्ट होंगे। एक चीज आप नोट कर लो कि कॉन्केव लेंस में जो इमेज दोनों के केस में हमने क्या देखा, इमेज इज वर्चुअल, और वर्चुअल होंगे तो इमेज इरेक्ट होंगे। चलो हम इसको इरेज करता हूँ। तो स्टूडेंट ये है image formation by concave lens की एक टेबुलर फॉर्म हम दे रहे हैं। आ, इसके पहले जितना डिस्कस किया इमेज किस तरह से फॉर्म हो रहा था उसका एक टेबुलर फॉर्म है जिसे पहले की तरह दिया है। ये टेबल आपको याद करो। एक चीज यहाँ पे ध्यान दो, ये जो कॉन्केव लेंस से इमेज जो फॉर्म हो रहा है, all images are virtual and erect, virtual and erect. तो ये इजी है, थोड़ा सा देख लो, इन्फिनिटी में होंगे तो फोकस में होंगे, और between infinity and optical centre O of the lens कहाँ पे फॉर्म हो रहा है, between focus and F one and optical centre. तो जो मेन पॉइंट नोट करना है वो है दोनों ही वर्चुअल, दोनों केस में ये वर्चुअल इमेज दे रहा है, ठीक है। आ, मैं इसको इरेज कर रहा हूँ। अब स्टूडेंट हम इंपॉर्टेंट चीज के ऊपर जा रहा हूँ, वो है sign convention of spherical lenses. जो साइन कन्वेंशन है उस पर लेंसेज और मिरर में कोई डिफरेंस है नहीं, it is similar to one used for spherical mirrors. देखो क्या है, एक एक करके बता रहा हूँ। According to this convention focal length of a convex lens is positive. आपको ये है आपका convex mirror, this is the convex lens, ये है आपका principal axis, this is the optical center, suppose this is F1, and this is F2। आप देखो इमेज सॉरी ऑब्जेक्ट कहीं भी, भी बैठा हो तो क्या हो रहा है, देखो रे जो रिफ्लेक्ट होके, आप पहले वाला स्लाइड देख लो, रिफ्लेक्ट होके कहाँ से पास हो रहा है, फोकस से पास हो रहा है। ऑब्जेक्ट अगर यहाँ पे बैठा होगे तो भी ये क्या करेंगे, ये इस तरह से फोकस से पास होंगे। तो ये जो है ये है कहाँ पे, अगर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आपको याद कर लो, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, तो ये है आपका प्लस प्लस, ठीक है, यहाँ पे माइनस प्लस, ठीक है। तो कहाँ पे हो रहा है, ये है राइट हैंड साइड में हो रहा है, तो, तो क्या हो रहा है, is always positive and that of a concave lens is negative. Concave lens देखो ये है आपका कॉन्केव मिरर, तो कॉन्केव लेंस, ये है कॉन्केव लेंस, ये है आपका principal axis, this is F one and, uh, this is suppose F two. आप देखो कोई भी ऑब्जेक्ट यहाँ पे लिया तो क्या हो रहा है, यहाँ पे आने के बाद क्या हो रहा है, ये डाइवर्ज हो रहा है। जब हम ट्रेस बैक कर रहा हूं तो ये फोकस से पास हो रहा है, दैट मीन्स फोकस कहाँ पे है, on the left hand side, ठीक है। तो ये साइन क्या है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में, मैंने यहाँ पे दिखाया आपको माइनस माइनस, है ना। तो क्या होगा, हम that way concave lens is negative. अगर कंसेप्ट समझ जाओ तो आपको याद करने की कोई जरूरत नहीं है, अगर कंफ्यूजन हो तो ये इस तरह से आप इसको ड्राइंग करके भी आपको याद कर सकते हो। चलो मैं इसको इरेज करता हूँ। हाँ, अब देखो नेक्स्ट में आता हूँ, एक एक करके आप समझ लो इसको, आ, ये मेमोराइज करने की जरूरत भी नहीं है, एक बार दोबारा पढ़ने से याद हो जाएंगे और लॉजिक अप्लाई करते रहो, ठीक है। ऑब्जेक्ट जो है कहाँ पे बैठाएंगे, ऑलरेडी ये कन्वेंशन है, place to the left of the lens, that is object distance U will be negative, ठीक है, मिरर की तरह। आप देखो lens formula and magnification same formula है, खाली क्या डिफरेंस कहाँ पे है, खाली साइन कन्वेंशन में है, साइन में है। That is one by V plus one by U ना लिख के इस बार क्या लिख रहा हूँ, one by V minus one by U is equal to one by F. और वी का क्या है, image distance, U object distance, F is the focal length, जिस तरह से पहले लिखा था इस तरह से। ये जो Lens Formula है given is general and is valid in all situations for all spherical lens. पहले मिरर की तरह ये भी फॉर एनी स्फेरिकल लेंस, ठीक है। Lens formula and mirror formula differs only in the sign between V one by V and one by U, हमने लिख भी दिया, ये जो है आपका यही डिफरेंस है और कोई डिफरेंस है नहीं, ये है साइन कन्वेंशन। तो ये similar to the spherical mirrors, clear. Now we shall study the magnification of lens. देखो क्या है, what is the formula, M is equal to H dash by H, वो तो ठीक है। यहाँ पे देखो माइनस इस बार है नहीं, that is V by U, the difference is only in minus sign, ठीक है। इन इन मिरर, स्फेरिकल मिरर आपने क्या देखा, M is equal to minus V by U, इस बार ये प्लस है, ठीक।
आप देखो साइन कन्वेंशन क्या है, suppose m is positive, m जब पॉजिटिव होता है, आपको याद है कि मिरर है, m positive का मतलब है h dash by h is positive, that is image जो फॉर्म हो रहा है वो आपका प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर फॉर्म हो रहा है, ठीक है, ऊपर फॉर्म हो रहा है प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर। अगर प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर फॉर्म होता है तो वर्चुअल कौन सी होता है, इरेक्ट होता है, है ना, ये है इरेक्ट। इरेक्ट होगा तो आपका वर्चुअल इमेज जो है वो, सॉरी इमेज जो है होगा वर्चुअल, ठीक है। ये देखो एक नोट हम दे रहे हैं, कौन सी मिरर की बात कर रहा था, कॉन्केव लेंस जो है ऑलवेज फॉर्म्स वर्चुअल इमेजेस, मैंने पहले भी बताया था। इसका मतलब है कि मैग्निफिकेशन जो है by a concave lens is always positive. आप देखो in case of concave mirror, sorry concave lens तो always positive. Now in case of convex lens क्या हो रहा है, कॉन्वेक्स लेंस आपका ये जो है कॉन्वेक्स लेंस ये क्या दे रहा है, वर्चुअल इमेज भी दे सकते हैं या रियल इमेज भी दे सकते हैं, या वर्चुअल इमेज एक केस में दे रहा है, ठीक है। तो value of m will be may be positive और negative. Suppose m is negative, negative का मतलब है कि आपका इमेज जो है कहाँ फॉर्म हो रहा है, below the x axis, below the principal axis, है ना, बिलो। अगर बिलो होता है तो क्या हो रहा है, देखो ये इन्वर्टेड हो गया, इमेज is inverted, inverted मतलब ये है रियल इमेजेस। तो हमने यहाँ पे भी लेंस दे दिया, नोट दे दिया, कॉन्वेक्स लेंस जो है forms both real and virtual images and hence the value of m may be positive और negative. I think concept is clear. कोई प्रॉब्लम हो तो हमें लिखिएगा। अब हम एक दो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो आपका जो साइन कन्वेंशन है वो कितनी क्लियर हो गया, यू कैन जज इट। चलो एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम ले रहा हूं। एक concave lens has focal length of 15 centimeter, तो f का वैल्यू देकर रखा 15 centimeter. At what distance should the object from the lens be placed? At what distance should the object from the lens be placed? That means आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है object distance, that is u, so that it forms an image at 10 centimeter from the lens. That is आपको v का वैल्यू देखे रखा कि इमेज डिस्टेंस कितनी है, 10 centimeter from the lens. Also find the magnification produced by the lens. That is आपको m निकालना है। आपको एक चीज पता है, अभी अभी हमने बताया था कि a concave lens always forms a virtual erect images on the same side of the object. That is क्या है, वर्चुअल इमेज फॉर्म हो रहा है, इरेक्ट इमेज फॉर्म हो रहा है, ये आपका दिमाग में रख लो। तो सबसे पहले हम लिखेंगे कि आपका फोकल लेंथ के ऊपर जो जो इंफॉर्मेशन देके रखा वो शैल राइट इट। सबसे पहले देखो, ठीक है, आपका इमेज डिस्टेंस कितनी है, आपका 10 सेंटीमीटर देके रखा। आप देखो इमेज, इमेज जो है आपका लेंस कौन सी है, this is a concave lens, ये है concave mirror, so this is a concave lens. ये ऑलवेज फॉर्म्स वर्चुअल इमेजेस है ना। ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट से रे आया तो ये यहाँ से चला जाएँगे, आपका ट्रेस बैक करेंगे तो यहाँ पे फोकस से पास होंगे, ठीक है। अब देखो हमने क्या लिखा है, concave lens always forms a virtual image. ये जो एक्सटेंशन कर रहा हूं तब जाके आपका इमेज फॉर्म हो रहा है, ठीक है। सॉरी, ये है आपका, यहाँ से जब पास हो जाएँगे तो यहाँ पे इमेज फॉर्म हो रहा है, तो ये है वर्चुअल इमेज, क्योंकि आप इसमें एक्सटेंड बैक कर रहे हो तब जाके आपका वर्चुअल इमेज फॉर्म हो रहा है। तो हम इमेज कहाँ पे फॉर्म हो रहा है, आपका इस डिस्टेंस में, दैट इज कौन सी साइड में, आपका लेफ्ट हैंड साइड में। अगर लेफ्ट हैंड साइड में इमेज फॉर्म होता है तो इसका वैल्यू क्या है, माइनस होंगे, तो इसीलिए मैंने इमेज डिस्टेंस लिखा माइनस टेन सेंटीमीटर और ये है आपका प्लस, ठीक। इमेज फॉर्म हो रहा है यहाँ पे, so this is a image distance is minus, क्योंकि यहाँ पे अगर आपका कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आप ले लो तो यहाँ पे कौन सी है, ये है माइनस, ये है प्लस, तो यहाँ पे फॉर्म हो रहा है तो इज ए माइनस साइन, ठीक है। और क्या आपका देखे रखा, आ, भी देखे रखा फोकल लेंथ। अब देखो ये जो फोकस है कौन सी साइड में है, ये है, ये भी लेफ्ट हैंड साइड में है, तो क्या होगा, ये इसका वैल्यू भी माइनस होंगे, दैट इज फोकस जो है, फोकल लेंथ जो है वो माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर। हमने आप लोग को हिंट भी दे दिया, refracted rays appears to diverge from F one, F one, F one ले लो इसको, तो अपीयर टू डाइवर्ज, जब ट्रेस बैक कर रहा था तब जाके इमेज फॉर्म हो रहा था, तो ये लेफ्ट हैंड साइड में है तो साइन विल बी माइनस, ठीक है। मैं इसको इरेज करता हूँ, आ, चलो मैंने इरेज कर दिया। आप देखो और क्या इंफॉर्मेशन देके रखा, इमेज टेन सेंटीमीटर, ओके, और कुछ है नहीं। हमें निकालना क्या है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस निकालना है, u is equal to what, magnification निकालना है, m is equal to question mark. Now we know, क्या हमें पता है, one by v minus one by u is equal to one by f. हमें निकालना क्या है, one by u, so keep it one by u here और you take it there, तो one by u is equal to one by v minus one by f, ठीक है। Now put the values of all the values as you know here. Here v is equal to 10 centimeter and, uh, f is equal to minus 15 centimeter, and you take the common, you will get minus 1 by 30. Don't divide it here. Now इसका रेसिप्रोकल क्या है, u है, इसका भी रेसिप्रोकल क्या होगा, minus 30 centimeter. That is आपका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितनी है, 30 सेंटीमीटर। कहाँ पे, कौन सी तरफ से, आपका लेफ्ट हैंड साइड में हो रहा है, दैट इज आपका प्रिंसिपल एक्सिस का ये जो है आपका ये है माइनस साइन, तो ये है आपका object distance. Object distance minus होंगे क्योंकि always on the left hand side, so it will be always minus. तो हम क्या लिखेंगे, the object distance is 30 centimetre.
क्लियर? अब देखो हमें क्या निकालना था, m निकालना था। m is equal to v by u। V कितनी है, v का वैल्यू यहाँ पे माइनस टेन सेंटीमीटर देके रखा और u का वैल्यू अब हम निकालेंगे, ये वाला मत बैठाओ, v is equal to minus thirty centimetre, ठीक है, minus centimetre, so it is point three three three, that is one third. तो मैग्निफिकेशन यहाँ पे कम हो गया, that is image will be reduced. तो हम क्या लिखेंगे, पॉजिटिव साइन, ये पॉजिटिव साइन है, positive sign indicates that image is erect and virtual. अभी जो Sign Convention में डिस्कस किया, the image is one third of the size of the image, of the object. तो पॉजिटिव साइन जो है, देखो यहाँ पे m पॉजिटिव है, that is h dash by h is positive. तो यहाँ पे क्या है, आप यहाँ पे आया ऑब्जेक्ट यहाँ पे है, दैट इज पॉजिटिव, मतलब image is formed above the principal axis, not below, above the principal axis. अगर अबव द प्रिंसिपल एक्सिस होता है तो ये होंगे इरेक्ट, अगर इरेक्ट होता है तो ये होंगे आपका वर्चुअल। क्लियर? चलो student, let us try to solve one more problem. इसमें क्या होगा, आपका जो Sign Convention की जो कंसेप्ट है वो पूरी तरह से क्लियर हो जाएँगे, ठीक है। चलो हम क्वेश्चन पढ़ते हैं। ये 2 सेंटीमीटर टॉल ऑब्जेक्ट, ये 2 सेंटीमीटर टॉल ऑब्जेक्ट मींस आपका हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट दे के रखा, हम प्लस या माइनस हम बाद में डिस्कस करेंगे। Is placed perpendicular to the principal axis, किस कौन सी मिरर है, ये है आपका कॉन्वेक्स लेंस, सॉरी कौन सी लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस। और focal length 10 centimetre, that is F is equal to 10। हमें फोकल लेंथ के देखा देके रखा, प्लस हो गए या माइनस होंगे हम डिस्कस करेंगे। Distance of the object from the lens is 15 centimeter, देखो दैट इज आपका u का वैल्यू देके रखा। Find the nature, position of the image, size of the image, find also magnification. हम एक एक करके लिखता हूं और विथ साइन, ठीक है। हमें क्या देखे रखा, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस रखा, देखो height of, sorry height of the object देखा रखा, that is h, h is equal to 2 centimetre. अब देखो प्लस हमने किस लिए लिखा कि object is always placed above the principal axis, that is ये है आपका प्रिंसिपल एक्सिस, एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस। ऑब्जेक्ट कहाँ पे प्लेस कर रहा हूँ, यहाँ पे। इसका साइन क्या है, यहाँ पे आ गया माइनस, लेकिन ऊपर जो है वो प्लस है। तो ऑब्जेक्ट इस तरह से भी आप सोच सकते हो, लेकिन ये भी रखो आप दिमाग में, if, if the, since the object is placed above the principal axis, sign is always positive. और देखो क्या लिखा, is a convex lens, तो इसका ऊपर निर्भर करेंगे फोकल लेंथ को हम माइनस लेंगे या प्लस लेंगे। चलो हम लिया F is equal to 10 centimetre लिख लिया। अभी लेंस कौन सी है, कॉन्वेक्स, ये है आपका convex mirror, sorry convex mirror, और ये है आपका कॉन्वेक्स लेंस। आप देखो, ठीक है, ये है आपका एफ वन, ये है आपका एफ टू। आप कोई भी ऑब्जेक्ट सपोज यही है आपका ऑब्जेक्ट, ठीक है, ये है A, sorry this is A B, अब यहाँ से पैरेलल रेज लो यहाँ पे आया तो क्या होगा, ये यहाँ पे आपका जो रिफ्लेक्टेड होके किस, किस तरह से निकलेंगे, फोकस से निकलेंगे। दैट इज ये जो है आपका डिस्टेंस, ये है आपका फोकल लेंथ। तो फोकल लेंथ कहाँ पे है, और in case of convex lens on the right hand side of the lens. अगर राइट हैंड साइड में लेंगे तो ये होगा प्लस प्लस, ठीक। तो हमने क्या लिखा, focal length is plus ten centimetre. हमने रीजन भी दे दिया, रिफ्रैक्टेड रे अगर यहाँ पे इसको आप एफ टू ले लो, यहाँ पे एफ वन लो, refracted ray is pass through F two, that is right hand side of the axis, clear. So इसीलिए हमने इसको पॉजिटिव लिया, क्लियर। अब देखो object distance, object distance, object is always, ये कन्वेंशन है, object is placed always on the left hand side of the lens, that is यह क्या है, माइनस है, तो हम object distance will be always minus fifteen centimetre, that is minus, ठीक है, वैल्यू क्या रखा 15। अब हमें निकालना क्या है, इमेज डिस्टेंस निकालना है, हाइट ऑफ द इमेज निकालना है। हमें फॉर्मूला क्या है, one by V minus one by U is equal to one by F. सबसे पहले हमें वी निकाल लेता हूं, तो हमने यहाँ पे रखा वन बाई वी, इसको यहाँ पे ट्रांसफर कर दिया, तो one by F plus one by U. Put all the values of U and F, all the values as you know you are given, it is given. तो हमें क्या निक-, निकलेंगे, one by V is equal to one by thirty, don't divide it, you find the reciprocal of one by V, that is V is equal to, इसका भी रेसिप्रोकल कितनी है, 30। यहाँ पे देखो ये प्लस हमने साइन दे दिया क्योंकि ये प्लस ही निकला, तो हमें क्या निकल रहा है, पोजीशन ऑफ द इमेज कहाँ पे है, कहाँ पे इमेज फॉर्म हो रहा है, B is equal to positive, that is आपका इमेज फॉर्म हो रहा है यहाँ पे, that is on the right hand side, that is on the right hand side, ठीक है। अगर राइट हैंड साइड में इमेज फॉर्म होता है इसीलिए इसका इमेज क्या है, इसको साइन है प्लस। तो हमने क्या लिखा, positive sign of V shows that image is formed at a distance of 30 centimetre, कौन सी तरफ से, ऑन द अदर साइड, यहाँ पे इमेज रखा तो other side of the lens आपका यहाँ पे इमेज फॉर्म हुआ, that is on the right hand side of the convex lens. अब हमें क्या निकालना है, nature, nature of the image. हम यहाँ पे कोई आंसर नहीं करूंगा, हम पहले मैग्निफिकेशन निकाल लूंगा। देखो magnification is equal to H dash by H, ठीक है, is equal to V by U. Now H dash निकाल लो, H dash is equal to V by U into, into H, ठीक, into H, V by U into H, put all the values. आपको निकल रहा है, ये देखो यू का वैल्यू माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर, तो आपको निकल रहा है कितनी, माइनस, दैट इज एच जो का जो साइन है वो क्या निकल रहा है, माइनस निकल रहा है। अगर माइनस निकल रहा है दैट इज एच डैश का वैल्यू माइनस निकल रहा है, इसका मतलब है कि इमेज फॉर्म हो रहा है राइट हैंड साइड, लेकिन बिलो दी प्रिंसिपल एक्सिस। अगर बिलो दी प्रिंसिपल एक्सिस होता है तो इसका मुंडी उल्टा हो जाता है, that is it is inverted. अगर इन्वर्टेड होता है तो क्या बनते हैं भैया, बार बार बोल रहा था कि रियल होंगे, इन्वर्टेड होंगे, साथ साथ आपको इसको रियल लिख लो, ठीक है। चलो मैं इसको इरेज करता हूं।
क्लियर, यहाँ तक तो क्लियर हो गया। अब हम क्या निकाल लेंगे, देखो अभी देखो again m is equal to m is equal to h dash by h. अब Magnification निकाल रहा हूँ, एच डैश का वैल्यू निकल गया माइनस फोर सेंटीमीटर, एच का वैल्यू दे के रखा, height of the, uh, height of the object, height of the object is plus two centimetre, हमने टू से डिवाइड किया तो आ गया माइनस टू। यहाँ से भी हम बोल सकते हैं कि इमेज किस तरह से है, ये है रियल एंड इन्वर्टेड। तो Magnification क्या हो गया, डबल हो गया। इसका मतलब है कि हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट था टू सेंटीमीटर, Magnification हो गया टू, तो इमेज का हाइट कितनी होगा, फोर सेंटीमीटर। तो साइज ऑफ द इमेज लिखेंगे 4 centimetre because 2 into 2 and the minus sign indicates that image is formed below the principal axis, जो हमने पहले बताया था। यहां से भी हम ड्रॉ कर सकते हैं कि ये below the principal axis, image is real and inverted. I think आपका साइन कन्वेंशन पूरी तरह से क्लियर हो गया। हम इसको इरेज करता हूं। अब हम एक एमसीक्यू का क्वेश्चन आंसर करते हैं। Where should an object be placed in front of a convex lens? ठीक है, कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स लेंस के सामने कहाँ पे कितनी दूरी में एक ऑब्जेक्ट बैठाएंगे to get real image of the size, real image of the size of the real image भी होगा और same size of the object. आपको मैंने क्या बताया था, टेबल आपको याद करना है, नहीं तो ट्रायल एंड एरर मेथड के रे बनाओगे तो आप आंसर करने में काफी टाइम ले जाएंगे। तो क्या लिखा आंसर में, ऑप्शन क्या क्या देखा, at the principal focus, at twice the focal length, at infinity और between the optical centre of the lens and its principal focus. आपको याद नहीं हो रहा है, मैं जब ये रे डायग्राम आपको दिखाऊंगा तो आपको फटाक से याद हो जाएंगे कहाँ बैठा है object, at twice F one, that is at centre of curvature. तो आपका देखो कहाँ पे फॉर्म हो रहा है, ट्वाइस एफ टू फॉर्म हो रहा है, real, real and inverted form हो रहा है of the same size as the object. तो आपका क्या होगा answer, at twice the focal length. चलो लेट मी इरेज इट। आपको टेबल याद कर लेना है भैया, नहीं तो आप आंसर जल्दी से कर नहीं पाओगे। चलो let us take one more MCQ on the same concept. उसी कॉन्सेप्ट के ऊपर एक क्वेश्चन और है। एक convex lens has a focal length of 15 centimetre. ठीक है, where should an object be placed in front of this convex lens so as to obtain an image which is real, inverted and same size of the object. Image किस तरह से फॉर्म हो रहा है, रियल बन रहा है, इन्वर्टेड बन रहा है और and same size of the object. That is आपका कहाँ बैठाना है, ट्वाइस एफ में बैठाना है। ठीक है, तो वही है to obtain an image which is real, inverted, same size of the object by a convex lens, object should be placed at twice f1. तो आपको फॉर्मूला पता है क्या हमें निकालना क्या है, ड्रॉ ए डायग्राम। आपको रे डायग्राम ड्रॉ करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। तो फोकल लेंथ अगर f is equal to 15 centimetre होगा तो twice f is equal to 30 centimetre. आपका क्वेश्चन इस तरह से थोड़ी सी देख लो, the object should place the distance of 30 centimetre in front of the convex lens. आपको ड्रॉ करने की जरूरत नहीं, लेकिन आपका ऑब्जेक्ट कहाँ पे बैठाएँगे वो तो पता होना चाहिए, that is twice f distance में बैठाएँगे, दैट इज 15, आपका 15 into 2 that is 30 centimetre में बैठाएँगे in front of the convex lens. चलो मैं इसको इरेज कर लेता हूं। Let us try to solve one more numerical problem. जल्दी पढ़ लो। A convex lens of focal length to 20 centimeter, that is f का वैल्यू देके रखा, is placed at a distance of a. यहाँ पे देखो एक, एक फीच है, is placed at a distance of 15 centimeter from the wall. That is आपका जो convex ये है मिरर, ये convex lens, आपको कहाँ पे बैठाना है, ये है आपका wall, ठीक है। Is placed at a distance of 15 centimeter from the wall. तो आपका ये जो है ये है आपका 15 सेंटीमीटर। तो ये जो डिस्टेंस है पोल से ये वॉल की डिस्टेंस जो है, what is this object distance, image distance क्या है? अगर इमेज फॉर्म कहाँ पे होंगे, वॉल पे होंगे। That is this is your image and this is आपका भी, that is image distance देके रखा, प्लस और माइनस हम बाद में बता रहे हैं। How far from the lens should an object be placed? आपका ऑब्जेक्ट कहाँ पे बैठाना है? Object is always on the left hand side of the lens और मिरर, तो so as to form its real image on the wall. Image का नेचर भी बता दिया था, ये रियल इमेज है, दैट इज इन्वर्टेड इमेज है, ठीक है, दैट इज प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे होंगे। आप देखो हमें क्या लिखा, फोकल लेंथ, ये है आपका मिरर भी नाम भी दे दिया कॉन्वेक्स लेंस। आपको पता है कोई भी रे इस तरह से जाएँगे तो कहाँ से पास होंगे, फोकस से पास हो जाएँगे, ठीक है, फोकस से पास हो जाएँगे। तो focal length of a convex lens is always positive. तो हमने क्या लिखा, focal length is f is equal to plus twenty centimetre since it is a convex lens. और क्या है, इमेज डिस्टेंस देकर रखा 15 सेंटीमीटर। अगर ऑब्जेक्ट यहाँ पे है तो अब इमेज फॉर्म हो रहा है यहाँ पे on the right hand side, that real image is formed on the right hand side of the lens, so it will be positive. हमें निकालना क्या है, how far from the lens should an object, that is object distance निकालना है, that is we have to find out u. So I shall write it, object distance u is equal to what, we know the formula. क्या फॉर्मूला है, 1 by v minus 1 by u is equal to 1 by f. Put all the values, you will get u is equal to 30. Here it is minus, तो object is placed on the left hand side of the lens. Object always left hand side में बैठा जाता है, अगर लेफ्ट हैंड साइड में बैठा जाता है तो डिस्टेंस क्या होगा, माइनस होंगे, क्योंकि वो left hand side x axis principal axis का जो है, सॉरी आप कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री याद कर लो, दिस विल बी माइनस, बार बार मैं बता रहा था। So it will be object should be placed at a distance of 30 centimetre in front of the convex lens. Minus sign shows that object is placed on the left hand side of the lens. It is a convention. ठीक है, चलो मैं इरेज करता हूं।
चलो स्टूडेंट एक और एक प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, बहुत जल्दी जल्दी करवा दूंगा क्योंकि कंसेप्ट आप लोगों का ऑलरेडी क्लियर हो चुका है। If an object of 7 centimetre height, that is object height is h is equal to 7 centimetre, इसका प्लस होंगे कि माइनस होंगे, object is always placed above the principal axis, that means it will be positive. Placed at a distance of 12 centimeter, that is u is equal to 12 centimeter, plus होंगे कि माइनस होंगे, object is always placed on the left hand side of the lens, so value will be minus. From a, uh, from a convex lens और फोकल लेंथ कितनी है 8 सेंटीमीटर, दैट इज आपका f is equal to 8 देके रखा, लेकिन प्लस होंगे कि माइनस होंगे depends on the nature of the lens. ये कौन सी लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस है, तो आपको पहले ही बताया था ये प्लस होंगे क्योंकि रिफ्लेक्टेड रे कहाँ से पास होंगे, F2 से पास होंगे on the right hand side. तो हमें निकालना क्या है, position, nature and height of the image. चलो हम लिख लेते हैं वैल्यू। हमें क्या देखा रखा, h is equal to 7 centimetre, object distance u is equal to minus twelve centimetre, क्योंकि object is always left of the lens, और एफ, एफ देकर रखा 8 centimetre, it will be positive because it is a convex lens. Formula पता है हमें, हमें वही निकालना है, एच निकालना है, हमें फॉर्मूला पता है 1 by v minus 1 by u is equal to 1 by f. हमें 1 by v is equal to करके हमने क्या निकाल लिया, 1 by v is equal to 1 by plus 1 by 24, that is v is equal to 24 centimeter and it will be plus. Now position of the image, plus है, that is on the right hand side of the lens. हमने यहाँ पे क्या लिखा था, क्या बताया था, focal length will be, it is convex lens, तो इसमें ये क्या है, फोकस कहाँ से पास हो रहा है, on the right hand side, तो इसमें प्लस होंगे, हमने शायद उल्टा बोल दिया था, प्लस होंगे। चलो v is equal to plus twenty four centimetre, that is image will be formed on the right hand side और अदर साइड ऑफ द लेंस। तो हमने यही लिख रहा हूं, position of the image, positive sign of V shows that image is formed at a distance of 24 centimeter on other side of the lens, that is on the right hand side of the convex lens. Clear? अब हमें पहले हम position nature of the image निकालने का पहले हम एच डैश निकाल लेंगे तो आपको आसानी होगा आंसर करने में। M is equal to H dash by H is equal to V by U. हमें एच डैश निकाल लो, H dash is equal V by U into H, put all the values, you will get minus 14 centimeter. That is height of the image is 14 centimeter. समझ गया? Minus sign indicates that image is formed below the principal axis. तो अभी तो माइनस होंगे, नीचे से माइनस है, आ, पहले ही बताया था। तो अब हम again m is equal to यहाँ से m निकाल लिया minus two, that is magnification is minus two, तो it will be double size of the object, object height is 7 centimetre, तो इमेज होंगे आपका 14 सेंटीमीटर, तो क्योंकि 7 इंटू 2 माइनस है। आप इससे भी आंसर करते हो या इनसे भी आंसर करते हो, कर सकते हो। एच अगर माइनस होता है तो क्या है, और इमेज जो है वो below the principal axis, image तो बिलो द प्रिंसिपल एक्सिस होंगे तो इमेज विल बी रियल और, और इन्वर्टेड। आप देखो इमेज ये है प्रिंसिपल एक्सिस, आपका ये है आपका लेंस, आपका इमेज है बिलो द प्रिंसिपल एक्सिस और भी पॉजिटिव है, तो आपका ये है इन्वर्टेड। इन्वर्टेड होंगे तो आपका होगा इमेज होगा रियल, ठीक है। तो height of the image, height of the image is equal to 7 into 2, that is 14 centimeter, and minus sign indicates that image is formed below the principal axis, जो हमने बताया था वहां पे भी लिख भी दिया, क्योंकि आप एक बार पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएंगे। That is image is real and inverted. The size of the image is enlarged by a factor 2, that is m is equal to 2. Let me erase it. Power of lens. चलो ये चैप्टर की लास्ट टॉपिक है, थोड़े से पेशेंस रख के सुन लो, ये भी इंपॉर्टेंट है एमसीक्यू के लिए। Power of lens is defined as the reciprocal of its focal length, that is P is denoted by P and P is equal to 1 by F. So power of a lens is given by P is equal to 1 by F. अब देखो, since the power of a lens is inversely proportional to its focal length, that is P is equal to 1 by F. अगर F का वैल्यू ज़्यादा हो जाएंगे तो आपका पावर जो है वो कम हो जाएंगे, क्योंकि ये रेसिप्रोकल है। तो अगर ये लेस होंगे तो ये पावर के value P is equal be more. और इसका यूनिट क्या है, इसको बोलते हैं डायप्टर, और 1 डायप्टर ऐसा unit of power is called dioptre, it is denoted by the letter D. और lens is said to have 1 dioptre कब होंगे, जब आप एफ की वैल्यू आप 1 पुट करेंगे, that is P is equal to 1 by 1, 1 by 1 metre, ठीक है, और 1 M to the minus 1। आप इसका Sign Convention थोड़ा देख लेते हैं। एक convex lens has a positive focal length, bar bar Numerical problem में ये सॉल्व कर रहे थे, hence power is said to be positive. अगर कॉन्वेक्स लेंस होता है तो इसका पावर होंगे पॉजिटिव, अगर निगेटिव होता है, concave lens has a negative focal length, hence power is said to be negative. इसका मतलब है क्वेश्चन किस तरह से आता है, अगर पावर बोलेंगे ये निगेटिव है तो लेंस कौन सी है, आपका आंसर करना है निगेटिव फोकल लेंथ। इस तरह से मैं पहले ही बता रहा था, आप खुद ही क्वेश्चन सेट करो इसमें इस तरह से एक एक लाइन पढ़ो और एक एक क्वेश्चन सेट करो। सपोज पावर देके रखा पॉजिटिव तो लेंस कौन सी है, lens will be convex lens. Clear. Optician prescribes corrective lenses indicating their power. Suppose power देके रखा कितना है, power equal to plus 2.0। अगर पास प्लस देके रखा तो आपको सोचना है ये लेंस देख कौन सी लेंस, कॉन्वेक्स लेंस, और फोकल लेंथ कितनी हो गए। देखो हमें क्या फॉर्मूला है, P is equal to 1 by F, power देके रखा कितनी, plus 2.0, that is F को इधर लेके जाओ, P को इधर लेके जाओ, तो 1 by P, that is 1 by 2, 1 by 2 is 0.5। ठीक है, ये मैंने लिखा focal length of the lens is 0.50, that is 1 divide by 2। Clear. Similarly a lens of power is minus 2.5 D, अगर माइनस होता है तो कौन सी लेंस है, it will be concave lens. ये आपको थोड़ा सा याद करना पड़ेगा क्योंकि कॉन्केव लेंस है तो नेगेटिव फोकल लेंथ, तो ये हो जाएंगे माइनस। अब देखो इसका पावर कितनी होगा, the convex lens is concave और पावर जो है has a focal length, focal length is point two minus point four zero. कहाँ से निकला, ये सेम एक ही फॉर्मूला से निकला क्योंकि आपका P is equal to one by F, आप पावर देके रखा, हमें निकालना है एफ, एफ जो है यहाँ पे लेके आ जाओ, P को लेके आ जाओ यहाँ पे, P का वैल्यू कितनी देके रखा 2.5, तो 1 divide by 2.5 is equal to point four zero और माइनस साइन तो पहले से देके रखा तो minus point four zero. So lens is concave. I think clear. एक दो बार रिपीट करके वीडियो देख लो, मैं रिपीट नहीं करूंगा तो आपको क्लियर हो जाएंगे। इसका ऊपर एक क्वेश्चन सॉल्व करवा के इस चैप्टर हम खत्म करने जा रहे हैं। चलो एक छोटी सी न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। ये ऑलरेडी डिस्कस कर भी चुका हूं, तभी हम इसको आपका रिवीजन के लिए दे रहा हूं। Find the power, that is हमें निकालना है P of a concave lens और फोकल लेंथ कितनी है F is equal to 2। ये कौन सी मिरर है इसका ऊपर F का वैल्यू आपका निर्भर करेंगे। This is a concave lens, ये है आपका कॉन्केव मिरर, कॉन्केव लेंस। तो कहाँ पे फॉर्म होता है आपको याद है, यहाँ से आके वो रिफ्लेक्ट होकर इस तरह से जाता है, तो आपका बैक साइड में जो ट्रेस करेंगे तो ये आपका फोकल लेंथ से फोकस से पास होता है। दैट इज ये कहाँ पे होंगे, आपका लेफ्ट हैंड साइड में होंगे। अगर लेफ्ट हैंड साइड में होंगे तो फोकस होंगे माइनस। ठीक है, हमने फिर से दोबारा बोल दिया, focal length of concave lens is minus two metre, यहाँ पे 2 मीटर देकर रखा, तो P is equal to one by F, तो ये हो जाएंगे one by minus two, that is minus point five D. अगर माइनस है तो ये क्या निर्भर, क्या इंडिकेट कर रहा है, this is a concave lens, और negative sign is due to the divergent nature of the concave lens. Divergent हो रहा है, इधर से डाइवर्जेंट हो रहा है, appear to diverge from focus, appear to diverge from focus, so diverging nature आपका इंडिकेट कर रहा है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से, छोटा है लेकिन आप इसको भी देख के रखो, कोई मार्क नहीं मिस करना है। तो मैं ये एडवाइस करूंगा, ये वीडियो आपका एमसीक्यू आप बाद में सॉल्व करोगे, एक एक लाइन पढ़ो, आपका कंसेप्ट क्लियर करो, इसके बाद आप एमसीक्यू करते रहेंगे तो कोई भी आपका एक मार्क भी आपका माइनस नहीं होंगे, डिडक्ट नहीं होंगे। तो मैं एडवाइस करूंगा डोंट चेज एमसीक्यूज, एक एक लाइन पढ़ो, क्वेश्चन रेज करो मन में। इसके बाद आप जब एमसीक्यू सॉल्व करने जा रहे हैं, जब हम कर पाएंगे सॉल्व ना, तो आपको एक सेटिस्फेक्शन होगा कि हाँ हम कर पा रहा हूँ। और एमसीक्यू कर नहीं पाया, आंसर देख लिया, हाँ अच्छा हाँ ये कंसेप्ट है, तो आपका कंसेप्ट जो है आधे अधूरे रह जाएंगे। तो मैं बार बार बोल रहा हूँ, लाइन बाय लाइन पढ़ो। अगर फुल मार्क्स आपको स्कोर करना है तो एक एक लाइन पढ़ो, एमसीक्यू का पीछे मत भागो। जब कोर्स कंप्लीट हो जाएंगे, पूरा समझ जाएंगे, कौन कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे, तो आप एमसीक्यू का पीछे भागो, मैं मना नहीं कर रहा हूं, ठीक है।
नेक्स्ट वीडियो में हम एमसीक्यू शुरू करवाएंगे, तब तक आप लोग इसको ठीक तरह से देखो। आ, सबसे पहले हम chemical equations, acid base salts and then light, इस तरह से हम धीरे-धीरे एमसीक्यू देना शुरू करेंगे। लेकिन इसका पहले आप लोग वीडियो को बार-बार देखो, पूरा याद कर लो। Thanks for watching.